मेरी स्वामिनी मेरा धे को दास जनम जनम मोह दीजियो श्रिन्दाव नवास राधातों बड़भा गिनी कौन तप श्याकीन तीनों लोक किनात है सोते रुआ दे जयराधा माधव कुंज बिहारे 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 ये शुदानन दाना जज़ ज़ना यम ज़ना ये शुदानन दाना ज़ना ज़ना नम ज़ना या शोदानन्दना प्रजजनरंजना या मुना तिरा मलचाई या मुना तिरा मलचाई या मुना तिरा मलचाई जयरादामादवत पुंग विहारे जयरादामादवत पुंग विहारे ते या मुना तिरा नयर विहारे झाल या मुना तिरा मुना तिरा जय राधा माधा वक्तुन जबिहारी जय राधा माधा वक्तुन जबिहारी जय राधा माधा वक्तुन जबिहारी जय गोविंदा सोविंदा गोपारा जय गोविंदा गोविंदा गोपारा जय गोविंदा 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 गोपारा जय गोविंदा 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 गोपारा जय गोविंदा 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 गोविन्द गोविन्द गोपारा गोविन्द गोविन्द गोपारा भज मुरली मनोहर नंद नाला भज मुरली मनोहर नंद नाला भज गोविन्द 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 गोपारा भज मुरली मनोहर नंद नाला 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 बज मुर लिमनो हर नंद नाला बज मुर लिमनो हर नंद नाला जजनन्द यशोदा दुला दिरिवर धारि गोपाः जजनन्द यशोदा दुला जजनन्द यशोदा दुला दिरिवर धारि गोपाः जजनन्द यशोदा दुला दिरि गोपाः गोपाः गोपाल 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 जय जय नंदय शोदा गोणा गिरिवर धार गोपाल जय जय नंदय शोदा दुलाल गिरिवर धारी गोपान जय नंदय शोदा दुलाल गिरिवर धारी गोपान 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 जय जय नंद यशोदा गुणा धिरिवर घैर गुणाँ जय जय लगे गुणा धिरि वर घैर गुणाँ नाम महा धनहे अपनों नहीं दूसरी संपति और कमानी नाम महाधन है अपनों नहीं दोसरी संपतियों रकमानी छोड ये टाल ये टाजद की हमको को तुया ब्रज मैं रगानी तूक मिले रसिकों की सदा और पीवन को ये मुना जलबाई हमे योरन की परवा नहीं अपनी तकुरादी शिराध करानी अपनी तकुरादी शिराध करानी राधा शामसंद राधा शामसंद राधा राधा शामसंद राधा शामसंद राधा शामसंद राधा राधा शामसंद राधा शामसंद राधा शामसंद राधा राधा शामसंद राधा शामसंद राधा शामसंद राधा कुष्ण बाल राम जये खुष्ण बाल राम खिष्ण बलराम जये खिष्ण बलराम हाँ गोरनिताय जय गोरनिता प्रभुपाजा प्रभुपाजा शिन प्रभुपाजा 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 शिन प्रभुपाजा शिन प्रभुपाजा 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 शिन प्रभुपाजा प्रभुपाजा शिन प्रभुपाजा शिन प्रभुपाजा सबस्टा, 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 मीत पगोरा हरी गोल, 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 हर वासुदेवाया Om Namo Bhagavate वासुदेवाया Om Namo Bhagavate वासुदेवाया ओम नमो भगवते वासुदे वाया श्रिमत भागवतम, सकंध दस, अज्याय दस, श्लोक्रमांक आठ श्रिनारद वाचा नहयन्यो जूशतो जोश्या बोद्धि भ्रण्षोर जोगुणा श्रीमदाद भिजात्यादी श्रीमदाद भिजात्यादी यत्र स्रीधूत मासव अन्यन्ते पशवो यत्र निर्दये रजितात्मभी मन्यमाने रिदंदेहं जराम्रोध्यो नाश्वरं देवसंगीतमा प्यांते क्रोमेवेवस्मसंगीतम भूत द्रुकतत कृतेश्वार्थम किम्बेद निरयो यत्र किम्बेद निरयो यत्र शेक्तूर मातुरेवज मातुहु पित्रूर वाबलिना क्रेतूकनेशुनों पिवा एवं साधारणं देहं अव्यक्त प्रभवाप्ययं को वित्वानात्म सात्कृत्वा व्यक्ति जन्तूनृते सतह असत श्रिमदान्धस्या दारीत्रयं परमजनम आत्मों पम्येन भोतानी दरीत्रह परमीक्षते यथा कंटक वीत्वांगो जन्तोरने चतिताम व्यथा जीव साम्यम गतो तिंगे नतथा वेद्वकंटकः दरीत्रो निर अहम्स्तंभो हरे द्रुमेर हरस्तंभो मुक्तह सर्वमदेरिहा क्रिच्च्रम्यदिच्यापनोती तत्वितस्या परम्तपह नित्यम् शुच्च्चामदेहस्या दरीत्रस्यानकांशिनह दरीत्रस्यानकांशिनह इंद्रियान्यनुसोशंती इंसापी विनिवर्थते दरीत्रस्ये वयूजन्ते सादव समदर्शिनह सादव समदर्शिना सत्वेक्षिनोतितंतर्शं सत्वेक्षिनोतितंतर्शा तत आराद्विशोथ्यते श्रीनारदुवाद्गुरु वेगोरचंद्राया राधिकायत दाले क्रिष्नाय क्रिष्न भकताया तत भकताया नमो नमा निंदंतंतं कुलकोत करेण विकसा अन्नी पप्रासुन्चविम् प्रोद्वेर क्रूत्य भुजाद्वयं हरी हरी त्यूचे वदन्तं मोहूं निरित्यन्तं दुत्तमाश्रु निर्जदचये सिंचंत भूर वेतलं गायंतं निजपार्षदे परिव्रुतं श्री गोरचंद्रम्नोमाश्रु निर्जदचये अन्षि विवो शितकरां नवनीरदाभाः पीताम्बरदरुनबिम् बफल धरोष्टाः पुरनेंदु सुन्दरमुखा अरविंदनेत्राः क्रिष्नात्परं किमपी तत्व अहम नजाने करार विंदे नपदार विंदं मुखार विंदे विनिवेशयंतं वता स्यपत्र स्यपतेशयानं बालं मुकुन्दं मनसास्मरामी श्री गृष्न गोविन् दहरे मुरारे हे नात नारा यनवा सुदेवा जिहवे पिबत्स्वा मृतमेत देवा गोविंद दामो दर्मा धवेति जय जय श्री रादार मना जय जय नवल किशोर जय गोपी चित चोर प्रभूर जय जय माकन चोर अरे आप सब भक्तोक्तों का अंतराश्टिय क्रिष्ण भावनामृत संक द्वारा प्रस्थापित श्रुमद भागवत कता के सश्ट दिवसिये प्रथम सत्र में हारदिक स्वागत करते हैं प्रम सुभाग्य से विभुषित प्रम विरक्त चुडामनी प्रम भागवत भागवत भासकर भागवत प्रदान प्रात स्मरणिया व्यास नंदन वय्या सकी श्वी शुकदेव को स्वामी के चरण कमलों में बैठकर भागवत कता श्रुमन करने का अउसर प्राप्त हुआ है और रदय को पवित्र करने वाली भागी रती गंगा के तट पर हम सब उपस्थित है भगवान से कृष्ण परम कृपालू है अतियंत दयालू है और उनने देवी गंगा के उपर असीम अनुकम्पा की है गंगा और यमना ये दोनों सखी हैं कई बार आपस में मिलती है एक समय की बात गंगा और यमना दोनों एक साथ बैठी थी तब उस समय गंगा ने बहुत अफसोस किया के है यमना तुम बड़ी भाग्यशाली हो कि जब कृष्ण ने जन्म लिया जन्म से ही कृष्ण तुमें सोवाग्यदे रहे है जन्म से ही कृष्ण आपमें प्रवेश करके मतुरा से गोकुल गये और यमना प्रती दिन कृष्ण तुमारे जल को पान करते है यमना तुमारे तड़ पर ही कृष्ण अने को लिला संपन करते है यहां तक कि कृष्ण तुमें अपनी पटरानी मानते है परन्तु मैं कितनी दुरभाग्यशालीनी हूँ मैं भी तुमारी तरह एक नदी हूँ परन्तु कृष्ण से कोई संग नहीं कृष्ण के चरणों से मेरा स्पर्ष तो हुआ लेकिन चरणों से स्पर्ष होकर बस कृष्ण के चरणों से दूर जाती रहती हो यदि हे यमना यदि तुम्हें कृष्ण मिले तुझरा कहना कि जैसी कृपा कृष्ण ने तुम पर की उनमें से एक प्रतिश्यत कृपा भी मुझ पर हो जाए तो मैं धनिया थी धनिय बन जा हूँ कुछ दिनों के बाद देवी यमना को कृष्ण से मिलने का आउसर प्राप्त हुआ यमना और कृष्ण एक साथ बैठे थे और यमना ने देवी गंगा के दुख की बात सुनाई मेरी सकी कह रही थी कि आपने उनको सोभाग्य नहीं दिया तब भगवान से कृष्ण ने यमना को कहा यमना जाओ जाकर गंगा को कह दो कि मैं जन्म लिया यमना के तटपर मैं जीवन भर जल पिया यमना का और यमना के तटपर मैंने अनेको लिला संपन न की परंतो आज के बात यद भी मैंने मेरी लिला यमना के तटपर संपन न की परंतु में वरदान देता हूँ आज के बाद इस कल्यूग बे जितनी भी कताय होगी वो गंगा के तड़ पर होगी इसी के फल सरुप आप देखोगे जब संकादिकों ने नारद मुनी के लिए भक्ती मारानी के दोनों पुत्र ज्यान और विराग्य के लिए कता की तो इसी गंगा के तड़ पर या शुक्तेयों को सामी ने महाराज परिक्षित को कता सुनाई इसी भागी रती गंगा के तड़ पर या फिर मेत्रे मुनी ने विदुर जी को कता सुनाई इसी भागी रती गंगा के तड़ पर यहें गंगा का सोभाग्य है बगवत कता प्रायव बड़े बड़े संत महात्मा मनिशी गंगा के तरड़ पर बैठकर कता को सुनाना और सुनना पसंद करते हैं आज हम सबका परम स्वभाग्य है किसी भागी रति गंगा के तरड़ पर बैठकर और शुक्देव गोश्वामी के चरणों में उपस्थित होकर उसी दिव्याती दिव्य भगवान सी कृष्ण की विशुद्य लिला रचित श्रिमत भागवत कता श्रमन कर रहे हैं श्रिमत भागवत के दसम स्कंत के दसम अध्याय में गत्सत्र में आपने श्रमन कीया किस प्रकार धनध कुबेर जी के पुत्र जिनका नाम नल कुबेर और मनीग्रिव था कुबेर जी के दो पुत्र अपने पिता के धन के अभिमान में और रुद्रस्य अनुचरो भुत्वा और शिव जी के अनुचर होने के अभिमान से रदय में इतना मद उत्पन हुआ कि एक दिन की बाद कहला से उपवने स्थिते भगवान शिव जी के दिव्य लोक में दिव्य तिर्थ स्थान में ये नलक बेर और मने ग्रिव किसी स्त्री को साथ में लेकर शराब पिने लगे यद्दपी संसार में किसी भी शेत्र में शराब पिना ये बहुत बड़ा पाप है परन्तु भगवान के धाम में शराब पिना यह तो जगन्य पाप हैं परन्तु संसार में कुछ लोग ऐसे होते हैं विचारे आदत से मजबूर होते हैं क्या करें धाम में आकर भी पाप छोड़ नहीं सकते हैं परन्तु भगवान के धाम को समझ कर भगवान के धाम की महिमा को समझ कर उस धाम का पूर्ण पूर्ण लाव लेने के लिए एटलिश्ट धाम में अपरादों से वर्जित रहना चाहिए परन्तु धन के अभिमान से शिवजी के वह पवित्र तिर्थ धाम में कैलास नामक स्थान में मंदागिनी नदी बहती हैं और मन्दागिनी के उपवन में दो स्त्रियों के साथ ये दोनों कुत्र शराप पिकर नशे में चूर थे और उन स्त्रियों के साथ गंगा में स्नान कर रहे थे निर्वस्त रस्नान कर रहे थे उसी समाई यदिच्छया सचंद गती से विर्चरन करने वाले परम भागवत शिनारद मुनी वहां पर पढ़ा रहे वक्तो प्रसंग हमें इंगित कर रहा है कि कैसा भी स्थान हो कैसा भी पाप हो यदि संतों के आगमन की बात होती हैं तो समझ जाना चाहिए कि कुछ अच्छा होने वाला है संतों का आगमन सदेव जीवों के लिए कल्यान कारी होता है ये बात शिमद भागवत तम के एकादस कन में भगवान सी कृष्ण के पिता वसुदेव जी नारद मुनी को कहते हैं जब नारद मुनी द्वारीका में जाते हैं और वसुदेव जी नारद जी का स्वागत करते हैं उस समय वसुदेव जी कहते हैं कि हे नारद जी आप जैसे संतों का आगमन हम ग्रियस्तियों के लिए पूर्ण रुप से कल्यान कारी हैं आप जैसे संतों को छोड़कर इस अंसार के मनुष्य प्राय अपने स्वार्थ के लिए विचरन करते हैं मनुष्य एक स्थान से दुसरे स्थान पर जाता है क्यों क्योंकि अपना स्वार्थ चाहिए यहां तक देवता भी किसी के घर पर अपने स्वार्थ को साधने के लिए जाते है भूता नाम देव चरितम सुखा यचर दुखा यचर वसुदेव जी कहते है भूता नाम जीवों के लिए देवताओं का आगवन कभी-कभी सुख के लिए होता है या तो कभी-कभी दुख के लिए होता है परंतो आप जैसे संत जिसके घर पर पदारते हैं उस घर में सूख ही सूख नित्य सूख की बारिश होती रहती है यह हैं संतों का आगमन गरगाचारिय जी नंद बाबा के घर पर पदारे तब उन्होंने भी यही बात बताई कि आप जैसे संत महत विचलनम निरनाम महात्मा आप जैसे महात्मा जब अपने आश्रम से चलते हैं तो उसका एक ही उद्श्य होता है ग्रियस्तियों में पाप में फसे हुए perpetual का उद्भार करना मात्मा अपने लिए नहीं दुसरों का उद्भार करने के लिए अपने आश्रम से अपने घर से चलते हैं और ऐसे मात्मा जब हमारे घर पर आये तब समझ जाना चाहिए कोई अच्छा कारी होने जा रहा है क्योंकि मात्माव का आगवन सदेव जियों के लिए और ग्रियस्तियों के लिए कलियान कारी होता है निश्चित रुप से और तो क्या बात बताई जाए भक्तो अजामिर नाम का व्यक्ति इस संसार में एक भी ऐसा पाप नहीं था जो अजामिर ने नहीं किया था निश्चित नरक में जाने वाला था और इस संसार में हाहकार मचा दिया था और उस अजामिर ने वेश्चा के साथ विवा किया था उस वेश्चा के घर पर महात्माओं का आगमन क्या हो गया इतने बड़े पापी के घर पर मात्र महात्माओं का आगमन होने से इतना बड़ा पापी भागवत में स्थान ले लिया ने तो पापी हो की कता भागवत में और महात्माओं ने क्या क्रिपा की बस उस अजामिल के पुत्र का नाम नारायन रख दिया उनके घर पर भोजन ग्रहन किया आशिरवाद दिया उनके पुत्र का नाम नारायन और मृत्यू के समय अपने पुत्र का नाम नारायन लेने से अजामिल नरत में जाने से बज़ गया ये हैं महात्माओं की कृपा नारदमुनी जैसे संत वहाँ पर पधार रहे हैं निश्चित कुछ अच्छा होने जा रहा है तो वहाँ पर नारदमुनी को नारदमुनी आ रहे थे ये चारों लोगों ने देखा नलकुबेर मनिग्रिव और दोनों स्त्रियों ने नारदमुनी को आते देखा तो द्रश्टवा मदिरा मत्तो सातवाश लोक नारदमुनी आ रहे हैं नारदमुनी ने देखा चारों लोगों ने नारदमुनी को देखा स्त्री को लज्जा आ गई और स्त्रिया वहां से दोड़कर अपने वस्त्र को पहन कर वहां से चली गई परन्तो इन दोनों को लज्जा नहीं आई नारदमुनी ने देखा कि मदिरा में मत्त होने के कारण और अपूल वैभव संपत्ती होने के कारण ये दोनों अंधे हो गया है तो द्रश्टवा मदिरा मत्तो श्री मदान दो सुरात मुझो शराब के नशे में और दन के नशे में ये दोनों अंधे हो गया है परन्तु मैं साधू हूँ संतू हूँ अता मेरा कर्तव यह हैं इन दोनों के उपर कृपा करूँ निशित में इन दोनों के उपर क्रिपा करूंगा तयोर अनुग्रार थायर और इन दोनों के उपर क्रिपा करने के लिए शापम दास्यम इदम जगो मैं इन दोनों को शाप दूँगा नारत मुनी ने तुरंत शाप नहीं दिया नारद मुनी चलते हुए इन दोनों के पास जा रहे हैं तब तक कुछ सोच रहे हैं और नारद मुनी ने जो सोचा है मानों समाज के लिए बहुत एक उपाध्य ही सिख्षा है नारद मुनी ने अपने मन में जो सोचा है ये बात यदि हमारे मन में तै हो जाए हमारे मन में बच जाए तब इस दुनिया میں क्रांती आ सकती है हमारा सुबाग के है नारद मुणी ने मन में क्या सोचा शुकदेव गो स्वामी ने जान लिया और इसी स्थान में बैटकर सुकदेव गो स्वामी ने नारद जी के मन की बात हम सब को बताई आईये इस नल कुपर और मनी गिरू को शाप देने से पहले नारदमुनी अपने मन में क्या सोच रहे हैं इदम जगो मने बोलना नारदमुनी इदम इस प्रकार से बोले तो प्रश्ण हो सकता है नारदमुनी किसको बोले तब आचार येगन कहते हैं नारद मुनी अपने ही मन को बोले वहाँ पर और कोई आदमी तो था नहीं और वो दोनों पागल थे ना रहे थे इस्नान कर रहे थे तो शापम दास्यम इदम जगो इस प्रकार से नारद मुनी बोले किसे बोले नारदमुनी अपने ही मन को बोले लग तो नारदमुनी जो कारिय कर रहे है न ये कारिय हमें रोज करना चाहिए तो कि संसार के सामने तो हम बोलते ही रहते हैं परन्तो कभी-कभी हमें हमारे मन को भी कुछ बोलना चाहिए हमें हमारे मन को समझाना चाहिए हमारे आचारियों ने एक बहुत सुंदर गरंत लिखा मनह सिख्षा कभी-कभी हम हमारे पुत्रों को बिठा कर समझाते हैं सवजनों को बिठा कर समझाते हैं परन्तु ये सब कार्य करने से पहले हमें हमारे मन को समझाना चाहिए कि हमारा मन बहुत बिगड़ा हुआ है मन में अनेक कामनाएं उठती है हमारे शरीर में अनेक तत्व है ये जो शरीर दिक्रा है पृत्री जल अगनी वायो और आकाश से ये स्थूल शरीर बना है और इनके अंदर पांच सुक्ष्म तत्व है दो आध्यात्मिक आत्मा और प्रमात्मा और तीन सुक्ष्म तत्व है मन बुद्धी और अहंकार तो इस मन नामक तत्व का कारिय है सोचना थिंकिंग फिलिंग एंड विलिंग ये मन तीनों कारिय करता है मन एक ऐसी नदी हैं जिसमें विचार बहते रहते हैं और उपनी शदों ने तो कहा है ये मन ही संसार के जिवों के लिए बंधन का कारण बन जाता है मन एव मनुष्या नाम कारण बंधन मोक्षयो बांधाय विशया संगे निर्मुक्त विशया मना ये मन संसार के बहुतिक वस्तु का स्मर्ण करता रहे तो स्मर्ण करने वाला मन है परंतु फस जाता है आत्मा मन एक ऐसी वस्तु है जो आत्मा को पूर्ण रुप से दुर्गती में डाल देता है यहां तक कि यही मन हमें नरक में भेज़ देता है और यही मन चाहे तो हमें स्वर्ग में भेज सकता है मन ही मनुष्य के लिए बंधन और मुक्ति का कारण है और वगवान सी कृष्ण वगवद गीता में दृष्टान देते हैं जैसे एक रथ है उस रथ में पाँच गोड़े लगे हैं यह पाँचो गोड़े हमारे पाँचो इंद्रियों के समान है पांचो गोड़े इंद्रियों के समान है और वो लगाम जो है वो हमारा मन है पांचो गोड़ों के मुँँ में नाक से होकर जो रस्ती निकलती है वो लगाम वो हमारा मन है और उस लगाम को पकड़ने वाला सार्ती हमारी बुद्धी है और उस रत के उपर सवार होने वाला स्वामी हमारा मतलब हम आत्मा है हम इस ये आत्मा इस रत के उपर सवार होकर अपने जीवन को बिताता है विचार करो वक्तो जिस रत में पांच-पांच गोड़े लगे है और उस समय सार्थी के आतों से वह लगाम छुट जाए और घोड़े स्वतंत्र बन जाए तब उस रत का क्या हो सकता है ये आप सब लोग जान सकते हैं वो रत कहां जाकर खड़ा रहेगा, कहां तूटेगा, खुटेगा, इसका कोई वरोसा नहीं ठीक उसी प्रकार बुद्धी के त्वारा यदि हमारे मन को वश में न किया जाए तो ये हमारा मन हमें कहीं पर भी ले जा सकता है, कहीं भी और भग तो मन का सुबाव है, दुनिया के कचरे के उपर ही जाता है इस मन में अच्छे विचार कम और बुरे विचार जादात है ये मन का सुबाव है अतह बुद्धी के द्वारा अपने मन को वश में करना चाहिए, समझाना चाहिए, है मन भजहुरे मन श्रीनननन्दन अभया चरनार प्रिंदरे भजहुरे मन श्रीनननन्दन अभया चरनार प्रिंदरे गोडिय परंपरा में अदभूत संत हो गय है उन्होंने जगत को बताया कि आप अपने मन को समझाईए, क्या समझाईए भजहुरे मन श्रीनननन्दन अभया चरनार प्रिंदरे भजहुरे मन श्रीननननन्दन अभया चरनार प्रिंदरे दुरला भामानव जनम सत संगे दुरला भामानव जनम सत संगे तरहुये भव सिंधुरे भजहुरी मन शीननननन अभय चरनारंगरे भजहुरी मन शीनननननन Nelson इभय चरने गोविन्दाश जी कहते हैं कि हे मन तुम समझ जाओ इस अंसार में अभई प्रदान करने वाले अभई चरण भगवान सी क्रिष्ण के चरणों में लग जाओ क्योंकि दुरलब मानव जनम सतसंगे ये मनुष्य जीवन अत्यांत दुरलब है और अत्यांत दुरलब इस मनुष्य जीवन का लाव उठाकर अपने मन को भगवान सी क्रिष्ण के चरणों में लगा जाओ इस अंसार में प्राया हमारा मन सुख और दुख में फसा रहता है जब जीवन में सुख आए तो ये मन भगवान को भूल जाता है दुख आए तो रोने लगता है गुविन्दाजी कहता है सुख और दुख तो जीवन में आएंगे शीत आतप बात बरीशन एदिन यामिन जागिरे शीत आतप बात बरीशन एदिन यामिन जागिरे विफले से विनू कृपण दुर जना विफले से विनू कृपण दुर जना गुविन्दाजी कहते है सुख और दुख तो जीवन में आएंगे जिसे ठंडी के बाद गर्मी और गर्मी के बाद ठंडी दीन के बाद रात और रात के बाद दीन वैसे सुख के बाद दुख और दुख के बाद सुख आते रहेंगे इस सुख दुख से संसार के जियों को विचलित नहीं होना चाहिए अपने मन को विचलित नहीं करना चाहिए और इस संसार में कब तक संसार के लोगों की गुलामी करोगे थोड़े से सुक के लोव में थोड़े से इंद्रतुक तुक्ति के भोग में कब तक जगत के लोगों की गुलामी करते रहोगे छोड़ो जगत के लोगों को और लग जाओ कृष्ण के चरणों में अपने मन को मनाईए विफले से विनू क्रिपान दूर जाना विफले से विनू क्रिपान दूर जाना चपल सुकलव लागी रे रे चपल सुकलव लागी रे अजभुरे मन चिननननगन अभय चरणार दूरे अजभुरे मन चिननननगन अभय चरणार दूरे यह दन योवन पुत्र परीजन इथे की आशे परती तिरे मनाईए अपने मन को है मन कब तक तु अपने पुत्र में, परीजन में, पत्नी में और धन में फशा रहेगा ये पुत्र, परीजन, धन कुछ साथ में नहीं आएगा और जीवन बहुत कम बचा है, जैसे कमल के पत्र के उपर पानी की बुन स्थीत होती है कब हवा आ जाए और गिर जाए, इसका कोई भरोसा नहीं वेसे हमारे जीवन का कोई भरोसा नहीं, कब काल आ जाए, और हमें मारदा ले ये मन समझ जाओ, अभी भी समझ है, अपने मन को समझा लो एधन योवन पुत्र परीजन, इथे की आचे परती तिरे कामल दल जल जीवन तल मला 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 भजा हो हरी बदर मीतिरे भजा हो हरी बदर मीतिरे भजा हो रे मना शिनननननननना अभया चरनारत पुन्दरे श्रवन कीर्तन अस्मरण वन्दन पादसेवन दास्यरे हमारे प्रयास से यदि मन समझ जाए यदि मन हमारे वश में हो जाए तब मन कहेगा मैं कुछ केप बिना रह नहीं पाऊंगा मन एक ऐसी वस्तु है इसे कुछ न कुछ काम चाहिए खाली मन शेतान का घर यदि मन को खाली रखोगे तो यह मन हमें खा जाएगा मन को वश में करके हमें क्या कराना चाहिए गोविन्दाजी कहते हैं श्रवन कीर्टन अस्मरण बंधन पाद सेवन दास्यरे पूजन सकी जन आत्म निवेदन पूजन सकी जन आत्म निवेदन पूजन सकी जन आत्म निवेदन गोविन्द दास अभि नाशरे गोविन्द दास अभि नाशरे दूरलभमा मानव जन मसक्त संगे लग्वय गववध सिंग्वय सिंग्टरम्वय वंदर हुय घञ्ग हुरे ननन लिननन लन अभय चरनारम्दरे अभय चर नारा प्रिंदरे वे मन समझाओ समझाईए अपने मन को रात दिन दोड़ता रहता है विश्य भोगों के पीछे इन विश्य भोगों से मुक्त होकर अभय प्रगान करने वाले भगवान से क्रिष्ण के चरणों में लग जाओ नारद मुनी अपने मन ही मन में अपने मन को कह रहे हैं क्या कह रहे हैं शिनारद वाच़ नयन्यो जुशतो जुश्यान बुद्धी ब्रण्शो रजो गुणह श्री मदाद आभी जात्यादी यत्र स्री जूत मासनह इस रष्ठम श्लोक में नारद जी कहते हैं अपने मन ही मन को श्राप देने से पहले अपने मन ही मन में थोड़ा सोच रहे हैं उस नल कुबेर और मनी गरिव के विशय में वक्तो आप ये मत सोची के नारद मुनी नल कुबेर और मनी गरिव को देखकर ये सोच रहे हैं यदि हमें पवित्र होना है तो आप ये सोची नारद मुनी हम लोगों को देखकर ये सोच रहे हैं ये मात्र नल कुबेर और मनी गरिव की कता नहीं ये हम सब की कता है हम सब की व्यथा है क्या सोच रहे हैं नहीं अन्यों जुशतों जोश्यान बुद्धी भ्रण्षों रजोगुण इस संसार में मनुष्य की बुद्धी भ्रष्ट करने वाला धन मद से बड़ा और कोई दोश नहीं है श्री मदाद अभी जात्या दी यत्र सी द्यूत मासना किसी भी मनुष्य में दोश तो बहुत सारे हो सकते हैं परन्तु श्री मद धन का अभिमान जो है ये सबसे बड़ा है वैसे तो मनुष्य में रजोगून भी बहुत बड़ा दोश है परन्तु धन का अभिमान जितना बड़ा दोश ये रजोगून नहीं है क्योंकि रजोगून के द्वारा व्यक्ति ही भौतिक विश्यों में आसकत रहता है यदि किसी व्यक्ति में रजोगून नामक तत्व आ जाए तो वह व्यक्ति किसी में आसकत होकर अपना जीवन बिताता है परन्तो धन का मद धन का अभिमान यदि किसी को आ गया श्री मदाद अभी जात्या दी श्री मद जिसमें आ गया धन का अभिमान जिसमें आ गया उसका इस संसार में पूरण रूप से पतन हो जाएगा क्यों? क्योंकि धन का अभिमान एक ऐसी वस्तु है जिसमें सारे पाप चिपे हुए है दन का अभिमान हो गया तो व्यक्ति अनेकों पापों में उलच जाएगा नारदमुनी ये भी बता रहे हैं किन किन पापों में उलच जाएगा श्री मदाद अभी जात्याती जिसमें श्री का दन का मद है कहते हैं उसमें यत्रस्त्री द्यूतमासन ईसको धदन का अभिमान हो गया वे किसी अन्य परस्त्री में आ सकते होगा निश्चिक ये धन का दोश है भगतों धन जब अमारे पांस आता है तो ये मत समज ये मत्र धन ही आ रहा है दन अपने साथ अनेकों दोशों को लेकर आता है भागवत के दसम्सकंद में एक जगपर शिदर स्वामी ने लिखा है अर्थ ही अनर्थस्य मूलनम ये अर्थ ही कभी-कभी अनर्थों का मूल बन जाता है अर्थ के अनर्थ क्या है? नर्थ जी मनी मन में सोच रहे हैं कि ये दन, दन का अभिमान सबसे पहला स्त्री स्त्री के चकर में फसा देता है जितने भी बड़े-बड़े धनी लोग हो गए चाहे भुत काल में, चाहे वर्तमान काल में दन का अभिमान होते ही परस्त्री का संग करने लगे और जैसे ही वो पर इस्त्री का संग करने लगते हैं किसी इस्त्री में आसक्त हो जाते हैं उसका जीवन बरबाद हो जाता है कितना भी बड़ा व्यक्ति हो कितना भी बड़ा प्राक्रमी हो प्रभावशाली हो लेकिन दन के अभिमान से इस्त्री का संग हो गया वो व्यक्ति है एक नहीं सेंक्रो द्रश्टान भागवत में भी गया है भागवत के नवम स्कंद में और एकादर स्कंद में दो दो बार महराज पुरुरुवा की कता बताई गई है अदभूत पराक्रम शाली राजा पुरे दुनिया के चकरती समराठ जिनका गुणगान मात्र पुर्त्वी पर ही नहीं बड़े बड़े देवता देवराज इंद्र की सवा में पुरुथ्वी के राजा पुरुरुवा की चर्चा होती थी पुरुरुवा इस संसार के समराठ धनी एश्वर यशाली राजा और उस समय देवराज इंद्र की सवा में जब राजा पुरुरुवा की चर्चा चली राजा पुरुरुवा के गुंगान होने लगे तब स्वर्ग में रहने वाली उर्वशी नाम की अफसरा मन ही मन में सोच लिया अब में पुरुरुवा के साथ विवा करो पुरुवी पर आई पुरुरुवा के समा में प्रवेश कर ली आज तक राजा पुरुरुवा सिम्म की तरह घुमता था लेकिन जैसे इस उर्वशी को देखा उर्वशी में मोहित हो गया और कहा तुम मेरे साथ विवा करो पुरुवशी ने कहा मेरी शर्त है कि मैं कुछ भी करूँगी तुम्हें मुझे रोकना नहीं है और यदि तुम मेरे सामने नगन होकर प्रस्तुत हुए तुम्हें तुम्हें छोड़ कर चले जाऊंगी मेरे साथ ये दो बेड़ के बक्रे है बेड़ के बच्चे है इस दोनों बेड़ के बच्चे को तुम्हें ध्यान रखना होगा यदि ये बेड़ के बच्चे चले गए तो मैं तुम्हें छोड़ कर चली जाओ इस्तरी में आसकत वपुरुर्वा उस्तरी की सारी शरत को अंगिकार कर लिया विवा कर लिया सत्यु की अगटना है परन्तु विवा करने के बाद वो इस्तरी में इतना फज गया इतना फज गया श्त्री के बिना रह नहीं सकता था एक दिन की बाद वो दोनों भेड के बच्चे हैं कहीं भाग गए और पुरुर्वा उसकी रक्षा नहीं कर सका और उर्वशी उसे छोड़ कर चली गई जैसी उर्वशी छोड़ कर चली गई ये पुरुर्वा उनके चरणों में गिर गया पुरी दुनिया और पुरी दुनिया के राजा जिसके तक्त को चुमते थे वह राजा पुरुर्वा आज किसी स्त्री के चरणों में पशु की तर लोट रहा है इसलिए तो गोस्वामी को कहना पड़ा नारी विवश नर सकल गोसाई नाचे नर मर कटकी जैसे एक बंदर मदारी के हाथों में इशारे पर नाचता है वैसे संसार का नर स्त्री के इशारे पर नाचता है पर उसके चरणों में गिर गया परन्तुव निर्दई उसे चोड़ कर चली गई और उस दिन से उसका मन न तो राज्य में लगता था न किसी कारिय में लगता था राज्य का शाषन चोड़ चोड़ दिया दर दर भटकने लगे महाराज पर बिक्षुक हो गया और उन्होंने हजारो हजारो वर्ष तक उस उर्वशी को प्राप्त करने के लिए महनत की सत्यूग समाप्त हो गया शुक्देगो स्वामी वनन करते हैं त्रेता यूग आ गया यूग बदल गया लेकिन पुरुर वाकिया आ सकती नहीं बदली और त्रेता यूग में यग्य करके जब अगनी देवता प्रसन प्रकट होगे क्या चाहिए बोले मुझे सौर्व में जाना है उर्वशी के साथ संग करना है सौर्व में गए और स्वर्व में जाकर उर्वशी से संग किया भगवान की कृपा से वेराग्य हुआ और वेराग्य होने के बाद महराज पुरुर्वा ने एक गीत गाया पुर्वशी को छोड़ दिये इस पृत्वी पर आये और पृत्वी पर आकर महराज पुरुर्वा ने एक गीत गाया और वही गीत अपने धाम में जाते हुए भगवान सी कृष्ण ने उद्धव जी को सुनाया उद्धव सुनो यदि कोई व्यक्ति इस तरीकी आ सकते में फस गया तो उसकी क्या स्थीती होगी पुरुवर्म महराज ने अपने जीवन का अनुभाव बताया जिसे भागवत में एल गीत थे इला के पुत्र थे ये पुरुरुवर्म इसलिए इनका नाम था एल और इन्होंने जो गीत गाया अदभूत वो गाना प्रारम करते हैं संस्कृत में श्लोकों में गाते हैं अहो में पश्चता ग्यानम रिदी रुड़म दुरात्मन अरे मेरे जीवन का मेरा अज्ञान तु देखो कि मेरा रदई इतना कठोर हो गया था मैं इतना पागल हो गया था उस तरीके पीछे न दीन न रात मुझे न दीन का ग्यान रहा न रात का ग्यान रहा एक दिन मैं समस्त चोटे मोटे राजा का सरताज था परंतु इस नारी ने इस तरी ने मुझे बरबाद करके रख दिया मैं बहुत बड़ा पराक्रम ही था परंतु वो पराक्रम क्या काम का किम विद्या किम तपसा किम राजियन शुतेन वा अरे वो विद्या क्या काम की वो तपसिया क्या काम की वो राज्य क्या काम का जब हमारे मन को हमारे रदे को किसी स्त्री ने चुरा लिया हम किसी स्त्री के हाथों की कटपुतली बन गए वो राज्य वो विद्या वद्धन वो तपसिया क्या खाम का मेरे जैसा पागल मेरे जैसा मुर्ख इस दुनिया में और कोई नहीं महराज पुरुरवा ने और महराज पुरुरुरवा ने अपना अनुभव बताया कि मैं मेरी पूत्ति में इसा दौच रहा था कि मैं उर्वश्ची के साथ संग करूंगा और संसार से विरक्त हो जाऊंगा जैसे हम लोग सोच रहे हैं हम लोग की मन में धारणा है कि मन में जब कामना उड़ती है तो इस कामनाओं को पूर्ण करने से कामना समाप्त हो जाएगी ऐसी हमारे रदे में धारणा है महराज पुरुरा ने अपना अनुभव सुनाया कामना को पूर्ण करने से कामना शांत नहीं होती है वो बढ़ जाती है वो द्रश्टान देते हैं यथा गृत यथा अगनी ये कामना अगनी के समान है और कहीं अगनी उठ जाए आग लग जाए और उस आग को बुजाने के लिए उसमें गी की आउती दाल दी जाए तो आग बुजेगी हाँ कुछ समय के लिए वो आग बुच जाएगी परन्तु थोड़े ही गड़ी में वो आग दस गुना और बढ़ जाएगी ठीक उसी प्रकार हमारे मन में ये काम वासना आग की तरह भड़ती है यदि हम उसको पूर्ण करेंगे तो उसे गी की आउती दालने के बराबर है वे कामना घटे की नहीं कामनाओ को पूर्ण करने से कामना दस गुना और बढ़ जाएगी महराज पुरुर्वा ने अपना अनुभव और महराज पुरुर्वा की तरह हमारे इतिहास में राजा भर्त हरी को वेराग्य हुआ और भर्त हरी को वेराग्य होकर उन्होंने एक ग्रंत लिका वेराग्य शतक और अपना अनुभव दिया मैं सोच रहा था कि मैं भोगों को भोग रहा हूँ मैं सोच रहा था कि मैं उस तरी का सुख ले रहा हूँ और मैं उस तरी को भोग रहा हूँ परंतु वास्तों में आज मुझे पता चला कि उस तरी ने ही मुझे भोग लिया मेरे मन में ये ब्रांती थी कि मैं भोगो को भोग रहा हूँ परंतु मैंने भोगो को नहीं भोगा भोगो ने मुझे भोग लिया कभी-कभी हम लोग सोचते कि हम सिग्रेट को पी रहे हैं हम शराब पी रहे हैं परंतु हम शराब और सिग्रेट को नहीं ये सिग्रेट और शराब हमको पी रही है ये बुद्धी सबको आएगी निश्चित आएगी इसे पुरुरवा को आई परंतो वक्तो जी समय ये बुद्धी आएगी उस समय हमारे पांस समय नहीं बचेगा सुरुदाश जी कहते हैं मन पचताई है अवसर बीते अवसर बीत जाने के बाद जीवन चले जाने के बाद यदि मन में पच्टावा भी हो जाए तो क्या काम का अत्व इन इतिहास से इन कताओं से हमें हमारे मन को समझा लेना चाहिए दन के अभिमान से मुक्त होकर इन स्त्रियों के चकर से बच जाना चाहिए नहीं तो ये जीवन बरबाद हो जाए नारदमनी अपने मन ही मन में सोच रहे हैं दन के अभिमान का सबसे पहला विकार क्या है बोले स्त्री ये दन जो है स्त्री के चकर में फसा देता है हमारी इत्यास में जब दिवराज इंद्र ने वित्रा सुर का वद किया वित्रा सुर का वद करने से ब्रह्म हत्या दिवराज इंद्र के पीछे दोड़ी साक्षात ब्रह्म हत्या स्त्री का रूप लेकर दिवराज इंद्र के पीछे दोड़ी और उस समय इंद्र दोड़कर मान सरोवर में कमल की दंडी में जाकर चीप गए एक हजार वर्ष तक तब उस एक हजार वर्ष तक स्वर्ख का राजा ब्रह्मा जीने राजा नरीग को बनाया एकजार वरश तक राजा नरीग स्वर्ग के उपर शाषन किया क्योंकि प्रमा जिने देखा कि इंद्र एकजार वरश्त कमल की दंडी में रहने वाला है और भीना इंद्र के स्वर्ग केसे चलेगा अता ब्रह्माजी ने बहुत सुन्दर गुणवान सुशिल एक राजा नरीग को स्वरक का राजा बनाया बहुत अच्छे थे गुणवाले होने के कारण ही तो ब्रह्माजी ने उसे राजा बनाया परंतु जैसे ही वह राजा नरीग स्वरक के राजा बने और इंद्र की सारी संपति उनके पास आई उनका माथा विगड़ गया दिमाग आउट हो गया नारत्मुनी यही समझा रहे हैं कि दवन आने से दिमाग कैसे आउट हो जाता है यह दवन का विकार पहले बहुत अच्छे थे लेकिन स्वर्ग की संपति आथ में आते ही तुरंत उसके मन में अभिमान हुआ यह पूरा स्वर्ग मेरा है स्वर्ग की संपति मेरी तो पिर स्वर्ग की जो पत्नी है देवराज इंद्र की पत्नी जिसका नाम शची था यह शची भी मेरी सीधा आय प्रवेश करता है न तो सबसे पहले व्यक्ति के दिमाग में स्त्री का चक्र आने लगता है यह हम नहीं भगवत-गीता के प्रतम अध्याएं में अर्जुन कहते हैं अधर्म अभिवात कृष्ण प्रदुश्यंती कुलस्त्रिय श्त्रीश्य दुष्टास वाष्णय जायते वर्न संकर शंकरो नरकायव कुल ज्याना कुलस्यच पतंती पित्रोयशा लुक्तपिंडो दगह क्रिया दर्म का प्रतमवार स्त्री के उपर होता है अधर्म का प्रतमवार राजा नरीग ने इंद्र की पत्नी शची को बुलाया तुम मेरे साथ संग करो दिवा करो इंद्र की पत्नी शची तो साध्वी नारी थी सती थी परम पवित्र नारी थी उन्होंने एक दिन की मोलत मांगी और उसी दिन वह शची अपने गुरु ब्रियस पती के पांस गई गुरुजी ये जो नए राजा आये मेरे साथ विवा करना चाहते परन्तु मैं तो पती वरता नारी मैं तो पर पुरुष के उपर आँख उठा कर भी नहीं देखती हूँ तब गुरुजी ने शची को बहुत सुन्दर उपाई दिया निरिक दुसरे दिन आये राजा निरिक ने कहा विवा करो मेरे साथ संग करो तब इंदर पत्नी शची ने कहा मैं तुमारे साथ विवा तो करूँगी परन्तु मेरी एक शर्त है क्या शर्त है बोले सब्तर्शी साथ रिशी जो आज भी आकाश में है बोले ये सब्तर्शी आपको पालकी में बिठाकर मेरे पांस लेकर आए तब मैं जाकर आपके साथ विवा करूँग अब धन और पद के मोह में ये राजा निरिग सबतर्शी के पाँच गए और सबतर्शी के पाँच जाकर कहा तुम पालकी उठाओ अरे जिस रुशी मुनियों के चरण को दोकर उस जल को मस्तक पर चड़ाना चाहिए उन रिशियों के हाथों से पालकी उठवाई देखो ये धन का अभिमान क्या क्या नहीं कराता है पालकी उठवाई और पालकी में खुद स्वयम राजा निरिग बैड़ गए शची के साथ संग करने के लिए कामना उमड रही थी और विचारी ये बूड़े रिशिमुनी साथ रिशिमुनी बूड़े थे धिरे धिरे चल रहे थे ये अंदर बैटे बैटे कह रहा था जल्दी सर को संस्कृत में जल्दी चलो को वहने जल्दी सर को कामात तो रानाम न भई न लजजा जब किसी के दिमाग पे काम सवार हो जाता है तब उस व्यक्ति को किसी भी प्रकार का न तो भई होता है न लज्जा होती है बगवत किता में कृष्ण कहते हैं ये कामना तुफान की तरह है आंधी की तरह समुद्र में पहती हुई नाव को जैसे वह आंधी और तुफान उड़ा कर लेकर चली जाती है वैसे ये कामना हमारी बुद्धी को नश्ट कर देती है बहुत कड़ा वेग है बड़े-बड़े ज्यानी विद्वानों को भी ये हर लेता है ग्यानियों का ग्यान भी ठीक नहीं पाता है इन कामनाओं के साथ कामना के वशिभूत होकर राजा अन्रीग उस पालके में बैठ कर रुशिमुनी को कहने लगा जल्दी चलो परंतु वो चल नहीं पा रहे थे तब पालके में बैटे बैटे राजा नरीग ने लात मार दी अगस्तर रिशी के मस्तक में लात मारी और अगस्तर रिशी के मस्तक में दुरवासा रिशी का वास है तुरंत उस सब्तर शियों ने श्राब दे दिया धन और पद के मोह में सबतर्शियों का अपमान कर रहे हो जाओ हम तुम्हें श्राप देते हैं तुम हमको कह रहो सरको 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 जाओ तुम सरकने वाले गिरगिट बन जाओ एक 84 लाकियोंने में साधारन जीव बना दिया कहने का भाव यह है राजा अंद्रीक बहुत अच्छे थे परन्तु धन प्राप्त होते ही दिमाग बिगड़ गया एसे एक नहीं अनेक को राजा मा राज़े आपने अत्री अंसुया का नाम सुना होगा ब्रह्मा जी के पूत्र हुए अत्री अत्री के पूत्र हुए बूध और बूध के पूत्र हुए सौम सौम माने चंद्रमा के देवता यह सौम बहुत गुणवान थे सुशिल थे और इनके गुण को देखकर ब्रह्मा जी ने इने समस्त आउशधियों का राजा बनाया बहुत अच्छा लड़का था सौम परन्तु जैसे ब्रह्मा जी ने आउ इस अंसार में जिन जिन लोगों के पास धन आया है उन उन लोगों का दिमाग बिगड़ा है यहां तक की ही इस सौम ने अपने गुरु ब्रियस्पती की पत्नी को हर लिया इतना बड़ा साहस धन के वश्में होकर इतना धन का अभिमान हो गया कि अपने गुरु ब्रियस्पती की पत्नी तारा का अपरण कर लिया उनके साथ संग कर लिया और उनके गर्व में बालग भी आ गया इस अंसार में सबसे बड़ा जगन्य पाप यह सौम ने किया धन के मद में धन का मद भकतो अजामिल के विशे में भी आया है अजामिल का परिचय देते हुए शुकदेव को स्वामी कहते है कान्य कुप्जे द्विज कस्षीत कान्य कुप्ज नाम के गाउं में अर्थात कन अग्तीकी अजिए कनोजु यह ब्रामत बहुत वर्सीत है कान्य कुप्जा आँमने एक ब्रह मन रहता छले से जन्म से ब्रामन का वेध पाथी ब्रामन को औस वह पर बहां मनुमिंद्टब्र स्वास्व क्रिचय इसके हैं इसके जीवन में महापाप का सबसे बड़ा कारण कारण यह था उसने दासी को एक विश्या को अपनी पत्नी बना लिया और स्त्री का संकरने के कारण नामना नश्ट सदाचारो दासिया संसर्ग दूसी तख अपने जीवन का जो सद आचरण था वह सारा सद आचरण खो बैठा अजामिल चाहे अजामिल हो राजा नरीग हो सोम हो यह सब धन के मद में धन के अविमान में स्त्रीयों का संग करके अपने जीवन को बरबाद कर दिये भक्तो शिल प्रहुपाजी इन श्लोकों के तात्परियों में लेखते हैं महुत कड़े शब्द में शिल प्रहुपाजी ने का यह धन का अविमान यह धन का मद सबसे बड़ा मद है दन एक नशे की समान है शराब पकर जो नशा चरता है उससे भी बड़ा नशा है दन का नशा क्योंकि शराब जब हम पीते हैं पैट में जाती है तब जाकर नशा चरता है परंतु धन पाकिट में आ जाता है व्यक्ति देड़ फूल उपर हो जाता है किसी बैंक में पड़ा होता है अपने आंगडिया में पड़ा होएं पड़ायां अवामा अलता होएं आपनी प्रसाइट यह धन का नशार है बहुत कड़ा है यह दन दन की अधिश्टात्री देवी लक्ष्मी है हम जानते हैं दन की अधिश्टात्री देवी लक्ष्मी और लक्ष्मी का वाहन क्या है लक्ष्मी किसके अपर सवार होकर चलती है उल्लू कभी विंदावन जाईए विंदावन के बिल्कुल निकट बेल वन है जहां लक्ष्मी जी रहते हैं उनके बहुत सारे वाहन लटते हैं लक्ष्मी इस पर सवार होकर चलती है वह वाहन ए उलु और एक संत ने तो बहुत सुंदर कहा यह लक्षमी जो है वीश की बहन है जिस समुद्र से लक्षमी का प्राकट यह हुआ उसी समुद्र से वीश का प्राकट यह दोनों साथ में प्रकट हुए तो जिसके पास धन आता है उसके साथ वीश भी आता है तो धन आते ही वह व्यक्ति मर जाना चाहिए परन्त वह व्यक्ति मरता नहीं है वह वीश उस धनी को मारता नहीं है बस उस धनी को अंधा और बहरा बना देता है यह धन का प्रभाव जिसके पास दन आ जाता है उसकी दृष्टी नश्ट हो जाती है दृष्टिर नश्यते बर्दते चप दिर्था धर्ष्टी नश्ट होने का अर्थ क्या है फिर वह व्यक्ति देखता नहीं है कौन बड़ा कौन चोटा इस सब चीज नारद मुनी मन में सोच रहे हैं तनी व्यक्ति को दिखाई नहीं देता है कि यह हमसे बड़ा है वो तो हो जिसके पास ज्यादा धन है उसी को बड़ा मानते हैं और जिसके पास कम धन है उसको छोटा मानते हैं कल्यूग के वरणन में कागवोशंडी जी गरूड जी को यही बात कहता है कि गरूड कल्यूग में जिसके पास ज्यादा धन होगा फिर भले वो अपवित्र होंगे मास खाएंगे पाप करेंगे परन्तों जिसके पास ज्यादा धन वो ज्यादा महान माने जाएंगे ये कल्यूग का दोश तो इस प्रकार दन की अधिश्टातर देवी लक्ष्मी है और लक्ष्मी जिस पर सवार होकर चलती है वो है उल्लू उल्लू की वारे में जानते हैं उल्लू का सबसे पहला दोश समझी या गोन समझी वो उल्टा लटकता है सीधा नहीं रहता है उल्लू जो है पाउँ उपर सीर नीचे जिसके पास धन आ जाता है वो भी उल्टा हो जाता है दुनिया से विरुद्ध चलता है शास्त्र से विरुद्ध शास्त्र यह कहता है तो यह उसे ठुकरा कर बिल्कुल उल्टा ही चलेगा क्योंकि ये लक्ष्मी जीस पर सवार होकर चलती है जन धन जीस पर सवार होता है वो उल्लू है और उल्लू की दूसरी महिमा उल्लू दीन को नहीं देखता है वो रात को देखता है जिसके पांस लक्षमी आ जाती है न वो भी दिन को नहीं देखता है रात को देखता है दिन को हम देखेंगे वो सोता हुआ रहेगा और रात को जगेगा बीर बार में जाने के लिए यह दन का दोश दन एक नशे के समान और जिसके पास दन का अभिमान हो गया नारद मुने कहते हैं यत्रस्त्री वो किसी स्त्री के आ सकती में निश्चित फसेगा फिर दन का दुसरा दोश बताते हुए कहते हैं जूत्म आपके सामने श्लोक हैं दिखाई दे रहा ना अंतीम शब्द यत्र यत्र माने जिसको दन का अभिमान हो गया वस्त्री में फसेगा और फिर दूसरा है द्यूत, द्यूत माने नशा जिसके पांस दन है वो अनेको प्रकार के नशे में फसेंगे अनेको प्रकार के और उसमें से सबसे द्यूत, शमा कीजिए द्यूत माने जुवा द्यूत माने जुवा, जिसके पांस दन है वे जुवा खेलेंगे अब जिसके पास धन ही नहीं होगी जरा क्या जुआ खेलेगा धनी का सबसे बड़ा दोश जुआ और धन का अभिमान हो जाने से तिसरी चीज़ कहते हैं आसवह आसव माने नशा और नशा में सबसे बड़ा नशा शराब का जो ये लोग कर रहे थे बले धन के अभिमान के कारण स्त्री जुआ और अने को प्रकार के नशे में व्यक्ति फश जाता है और इस इन अने को वस्तु में फश कर मनुष्य जीवन को अपवित्र कर देता है शिपाशिदर स्वामी कहते हैं तदाह यत्र इत्यादी चतुर भी बले है धन का अभिमान होने से इतने ही नहीं अगले चार श्लोक में वरणन करते हैं कि यदि किसी को धन का अभिमान हो गया तो वे क्या क्या कर सकता है नवे श्लोक में कहते हैं इसको दन का अभिमान हो गया हन्यते किसी का अनन करने में वह देरी नहीं करेगा किनकी दन का अभिमान रदई को कठोर कर देता है रदे को, चित को, कठोर पत्थर की तरब बना देता है, फिर इस रदे में दया नामक तत्व नहीं रहता है और इतना निर्दे कर देता है, इतना निर्दे कर देता है, कि हन्यते पशवो, पशुओ को मार कर उसे खा जाता है आत्म भी अपने ही हाथों से लोगों कावद कर देते हैं दन काविमान मन्य माने इदम देहम जराम रुट्यू नश्वरम और अपनी इंद्रियों को तुरुप्त करने के लिए फिर मानसार करने लगते हैं मांस खा कर मदिरा पीकर अपनी इंद्रियों को तुरुप्त करते हैं किस इंद्रियों को इंद्रियों के विशे में आधे शलुक में बताते हैं जो इंद्रिया जो शरीर एक ना एक दिन मरने वाला है यह मरण धर्मा शरीर को तुरुप्त करने के लिए इस मरण धर्मा शरीर को सुखी करने के लिए रिष्ट पुरुष्ट रखने के लिए संसार के प्राणियों का जियों का वद करके उसे खा जाते है इतना ही नहीं जिनको दन का अभिमान होता है वे रात दीन अपने शरीर को ही सजाने में पड़े रहते हैं परंतो उस अभिमानी व्यक्ति को पता नहीं कि ये शरीर आखिर किसी का नहीं है बहुत सुन्दर सिद्धान्द देते हैं देव संगी तम अप्यंते क्रिमी विड संग भस्मितम जो शरीर एक ना एक दिन शम्षान के लकड़े की राख हो जाएगा जो शरीर एक दिन गीद का भोजन हो जाएगा जो शरीर एक दिन जमीन में पृत्वी में रने वाले छोटे-छोटे किडों का आहार बनने वाला है उसी शरीर को सजाने के लिए रात दिन परिश्रम करता है आखिर ये शरीर क्या है बहुत सुन्दर इस देह का निरुपन करते हुए कहते हैं एक ना एक दिन राक होने वाला है एक ना एक दिन राक होगा और वर्तमान में भी देखा जाए तो इसमें कोई बड़िया चीज नहीं है कब पीत और वायू से ये शरीर बना हुआ है जिसमें इस शरीर के सभी अंगों को विसलेशन किया जाए और देखा जाए तो इसमें क्या है मांस है मज्जा है हड्डी है बाल है रक्त है मल है मुत्र है गंदी वायू है इसमें अच्छी चीज़ है क्या परंतु ब्रह्माजी ने इनी वस्तू को एक चमड़े के अंदर रख दिया है और धनी लोग बस इसी चमड़े के इसी गंदी वस्तू को चमड़े के द्वारा ढकी हुए इस शरीर को ही मैं मानते रहते हैं और इस शरीर का स्वार्थ पुर्ण करने के लिए राध दिन मैंनत करते हैं जो वास्तुरी के अपना स्वार्थ नहीं समझते हैं वे नहीं जानते हैं कि हम आत्मा है शरीर को ही मैं मानते हैं शिल प्रभपाज जी एक बहुत सुन्दर कहावत करते थे कि एक बार एक राजा अपने राज्य में गोड़े के उपर सवार होकर गुम रहा था उतने में उस राजा ने एक स्त्री को देखा वस्त्री बहुत सुन्दर थी राजा गोड़े से उतर गया और कहा तुम कौन हो तुम्हारा विवा हो चुका है उस तरी ने कहा मेरा विवा तो हो चुका है परन्तु मेरे पतिदेव इस संसार में नहीं रहे मैं विद्वा हूँ जवानी में विद्वा हूँ तब राजा ने कहा मैं तुमसे विवा करना चाहता हूँ मैं तुमसे संग करना चाहता हूँ उस्तरी ने का एक काम करो आप कल मेरे घर पर आईए राजा 24 गंटे के बाद उस्तरी के घर पर गए और वस्तरी उस राजा के साथ विवा करना नहीं चाहते थी उस 24 गंटे के बीच में उस्तरी ने क्या किया वह उस्तरी ने वॉमिट करने की और लूज मोशन करने की दवाई खा ली और उस्तरी को बहुत वॉमिट उल्टी हुई और 24 गंटे में ये पेट में जितना भी था सब कुछ निकल गया राजा दुसरे दिन उनके घर पर आये दर्वाजा खटखटाया उस्तरी ने दर्वाजा कोला राजा ने कहा कल में जब यहाँ पर आया था और बहुत सुंदर स्तरी थी वो कहाँ पर है तो उस्तरी ने कहा वो मैं ही हूँ तुम केसे हो सकती हो, कल तो बहुत अच्छी दीख रही थी तुमारी सुन्दरता 24 गंटे में कहां चली गई उस तरी ने राजा को उनका हाथ पकड़ कर अंदर के रूम में लेकर गई बले राजन, तुम ये जानना चाहते हो, 24 गंटे में मेरी सुन्दरता कहां गई राजा को दिखाया राजा, देखिए ये मेरी सुन्दरता है राजा देखने की बात तो दूर रही, अपनी आँखे बंद करके वहां से बाहर निकल गई कहने का तार्प्री ये है, इस जगत में हम जिसको सुन्दर स्त्री, सुन्दर पुरुश, हम जिसको सुन्दर सुन्दर उप्मा देते हैं, वास्ता में वो सुन्दर नहीं है बस अज्ञान के कारण हम उस वस्तु को सुन्दर मान बैठते हैं और रात दिन उसी में रचे पचे रहते हैं पर इसका कारण क्या है? कहते हैं ऐसी सुन्दरता के पिछे वे लोग बहुत भागा करते हैं जिसको धन का भी मान है और इस संद्रता के पीछे इतने लोबित हो जाते हैं कि मान बैठते कि ये मेरा है ये मेरी है नारज जी कहते हैं आखिर ये शरीर है किसका जन्म देने वाली मा कहते हैं कि ये मेरा पुत्र है जिस हॉस्पिटल में जन्म हुआ है वो डॉक्टर कहते हैं मेरा मरीज है कितने लोग मेरा मेरा करते हैं जन्म देने वाली मा कहते हैं मेरा है डॉक्टर कहते हैं मेरा है पिता कहते हैं मेरा पुत्र है समाज कहता है यह हमारा आदमी है भाई कहता है यह मेरा भाई बहन कहती है यह मेरा है तब जाकर पत्नी आती है और पत्नी कहती है मेरा पती सिर्फ मेरा आप लोगों का नहीं है पत्नी कहती है यह मेरा है जिस ओफिस में काम करता है वो अफिस का मालिक कहता है ये मेरा आदमी है पुत्र कहता है ये मेरा पिता है सब लोग कहता है ये मेरा मेरा है तब तक तो शम्शान के लकड़े बोलते हैं तुम सब लोग मेरा मेरा करते रहो आखिर तो ये मेरा आदमी है आखिर तो यहां पर आने वाला है आखिर जब यह देह राख हो जाने वाला है तब इसे मेरा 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 कहने से क्या फाइदा नारजी बताते हैं देह किम्न दातुम स्वम निशेक्तु मातुरेवच मातुर पितुरवा वनितु क्रेतुर अगने शुचार पिवा आज तक संसार के जिव यह जान नहीं पाए कि यह देह किसका है परंतु इस देह के बारे में पुर्ण पुर्ण ग्यान प्राप्त कर लेना चाहिए और देह के बारे में ज्ञान प्राप्त करके जीवन में किस बात को धारण करना चाहीए, किस निशकरश पर आना चाहीए नारदमुनी बारवे श्लोक में मनी मन में अपने मन को कहते है एवं साधारणम देहं अव्यक्त प्रभवात्मयं को विद्वान आत्म दसाकृत्वा यंती जन्त नुते सतह यह देह वास्तों में देखा जाए तो भगवान की शक्ति है यह देह भगवान के द्वारा मिला है और भगवान को ही प्राप्त होने वाला है यह देह जहां से आया है वहीं पर जाने वाला है वक्तो हमारे शरीर में दो वस्तों है एक तो यह शरीर और एक आत्मा आत्मा भी भगवान की है और शरीर भी भगवान का है क्योंकि यह शरीर पंच महाबुद से बना है और भगवान नहीं पंच महाबुद का निर्मान किया है अब आस्तविक तत्व की बात यह है कि यह देह भगवान का है अतह यह देह भगवान का होने के कारण इस देह से भगवान की सेवा करना ये देह का सबसे बड़ा धर्म है और आत्मा के विशे में यदि विचार किया जाए तो आत्मा भी वगवान का अंश है ममे वांशे जीव लोके जीव भूत सनातन ये आत्मा परमात्मा का अंश है और आत्मा परमात्मा का अंश होने के नादे आत्मा का सबसे बड़ा धर्म है परमात्मा की सिवा की जाए। कई बार संसार में लोग प्रश्ण उठाते हैं कि कौन से धर्म का पालन करें। तो कि संसार में अनेक उप्रकार के धर्म हैं मात्रु धर्म, पित्रु धर्म, समाज धर्म, देश धर्म। भग्दवे संसार में यह जितने भी छोटे मुटे धर्म हैं यह सारे धर्म हमारे शरीर से जुड़े हुए हैं परन्तों दत्व कि बाति है हम ये शरीर नहीं हम आत्मा हैं और आत्मा का सबसे बड़ा धर्म सवे पुन्सा परोधर्म परमधर्म यदि कोई है तो है यतोर भक्ति अधोक्षज़ अधोक्षज़ भगवान सी कृष्ण की भक्ति करना तो इस प्रकार शरीर के विज्ञान को जानकर अपने जीवन को सत मार्क के और लेकर जाना चाहिए फिर भी इस अंसार में कुछ लोग पशो का वद करते हैं प्राणियों को मारते हैं जो लोग प्राणियों को पशो को मारते हैं उनके लिए सबसे बड़ी ओशदी क्या है नारद मुनी तेरवेश लोग में कहते हैं इस अंसार में जो लोग पाप करते हैं उस पापियों के लिए सबसे बड़ी दवाई क्या है नारद जी कहते हैं असत श्रीमदान दस्य दारी द्रियम परम अंजनम पापियों के लिए हैं सबसे बड़ी ओशदी दरिद्रता है जो लोग बहुत बहुत पाप करते हैं उन पापियों को पाप से मुक्त करने के लिए सबसे बड़ी दवाई क्या है दरिद्रता गरीबी क्योंकि गरीबी एक ऐसी वस्तु है आत्म ओपत्य भूतानी दरिद्र परम इक्षते दरिद्रता गरीबी एक ऐसी वस्तु है जिस गरीबी अवस्ता में व्यक्ति चाहकर भी पाप नहीं कर सकता है नारज जी बहुत सुंदर बात बताते है एक गरीब एक दरिद्र चाहकर भी पाप नहीं कर सकता है दरिद्र यदि किसी व्यक्ति को मारना चाहे नहीं मार सकता क्यों कि नारज जी सिद्धान दे रहे हैं वे श्लोक में यथा कंटक विद्वांगों जन्तों नैच्छंति ताम यथां दृष्टांत की द्वारा नारदमनी बताते हैं कि यदि किसी व्यक्ति को जंगल के माध्यम से जंगल के रास्ते पर चलने से किसी को काटा लग जाए बहुत लंबा बड़ा काटा किसी के पाओं में आर पार हो जाए जिस व्यक्ति के पाओं में काटा लगा है वो व्यक्ति कभी भी किसी को काटा मार नहीं सकता है क्योंकि खुद काटे लगने का दर्द जानता है कांटा लगने सी कितना दुख और दर्ध होता है वे खुद जानता है खुद को इस दुख का आईसास है अतर वे किसी को कांटा मार नहीं सकता है ठीक उसी प्रकार एक दरित्र गरीभी के कारण अपने जिवन में दुखी होते रहता है और ये दरीत्र व्यक्ति जिवन में दुख क्या है इसका ऐसास जानता है अतह ये किसी प्राणी को किसी पशु को मार नहीं सकता है तुरंत कुछ लोग जो ध्यान से कता श्रवन कर रहे हैं वो प्रश्न उठाएंगे आप कह रहे हो कि जो दरीत्र है किसी पशु को मार नहीं सकता है लेकिन आज तो कल्यूग में देखा गया है जो गरीब है वो भी पशु को मारते हैं क्या जोपरपटी में रहने वाले मास नहीं खाते हैं तो यहाँ पर एक सितान्त और जोड दीजिए कि जो दरीत्र है लेकिन साथ ही साथ अपने आपको मन में दरीत्र मानना चाहिए जो अपने आपको दरीत्र मानता है वो पाप नहीं कर सकता है फिर वह दरीत्र हो या धनी हो यदि किसी की पास करोड़ो रुपिय है लेकिन फिर भी वह अपने आपको दरीत्र मानता है तो वह पाप करने से बच सकता है नारज जी अब दरीत्र होने की महिमा बताते हैं इस संसार में जो लोग दरीत्र है गरीब है निश्चित उन पर भगवान की असीम कृपा है क्योंकि दरीत्र व्यक्ति को हो बिना प्रयास किये मुक्ति की प्राप्ति हो जाती है दरीत्र व्यक्ति ही पाप करने से भी बच जाता है और दरीत्र व्यक्ति पाप से तो बची जाता है साथी साथ वह मुक्ति का बाजन भी हो जाता है तब तो मन में एक ही विचार होता है भगवान हमको दरीत्र बनाए और इसके आदर्ष देवी कुंती कुरुक्षेत्र के भूवे में उनके पांचों पुत्र जब विजई हो गए और कृष्ण ने पुचा देवी कुंती मांगो क्या चाहिए देवी कुंती ने का ये जो हम लोग जीते हैं अस्तिनापुर के राजा बने हैं हमको राजा नहीं बनना है खृष्ण विपत्र संतु नशश्वत तत्र तत्र जगत गुरु हमको दूख चाहिए खृष्ण हमें धनी नहीं बनना है हमें दरीत्र बनना है क्यों? उस समय देवी कुंती ने यही सित्रांद कहा जन्म एश्वर्य शुति श्रिभी येद मान मदल कुमान नेवा हत्यमी धातुंवे त्वाम अकिंचन गोचर कृष्ण इस संसार में जिसके पांस बहुत धन होता है जिसका बड़े कुल में जन्म होता है जिसके पांस बहुत विद्या होती है और जो बहुत बड़े पद पर होता है न वह कभी तुमारी भगती नहीं कर सकता है चाकर भी तुमारे चरणों में नहीं आ सकता है क्योंकि इन वस्तों का अभिमान बहुत बुरा है अतहे कृष्णा धन कोई बुरी चीज नहीं है यह मान प्रतिष्टा यह पद कोई बुरी चीज नहीं है लेकिन धन का अभिमान हो जाना यह बुरी चीज है पद का अभिमान हो जाना यह बुरी चीज नहीं तो धन अम्रिश महाराज के पांस भी था कुछ दिन पहले आपने कता सुनी थी माराज अम्रिश पुरी दुनिया के राजा थे दन था परन्तु दन का अभिमान नहीं था ये जो कता हो रही है दनाभिमानी लोगों के लिए हो रही है जिन लोगों को दन का अभिमान है दन का अभिमान हो जाए और धन का अभिमान हो ही जाता है, कितने भी बचने का प्रियास करो, धन वस्तु ऐसी है, आ ही जाता है, परम पुझे रादा गोईन को स्वामी महराज एक बार कह रहे थे, राजा रहुगण, जो शोबिर देश के राजा थे, सोराष्ट के राजा, उनके रदे में वेराग के हुआ, अपना राज पाठ सब कुछ छोड़ दी है, और गंगा सागर जा रहे थे, पालकी में सवार होकर, वेराग्या लेकर गंगा सागर जा रहे थे, वो समय उनकी पालकी में, एक पालकी उठाने वाला कहार बिमार हो गया, तो तीन पालकी उठाने वाले कहार कहीं खेत में किसी को डूढने गए तो जड़ भरजी दिखाए दिये, और चोथे कहार के रुप में जड़ भरजी को पालकी उठाने के लिए लगा दिये, ये लोग चल रहे थे, रास्ते में, जंगल के रास्ते में थोड़ी चीटिया आ रही थी, जड़ भरजी भगवान के परम भगत थे, वो किसी जीव जंतों को मार नहीं सकते थे, तो जैसे ही रास्ते में चीटिया आई, जड़ भरजी कुद गए, कुद गए तो पालकी को लेकर आगे चले गए, तो पालकी में बैठने वाले राजा रहुगन को कष्ट हुआ, जैसे कोई बस चल रही है और स्पीड ब्रेकर आजाए, कुष्ट हो, कहा है, कहारो, ठीक से चलाओ, उन्हें जानते नहीं हो, मुझे अंदर कुष्ट हो रहा है, ठीक है, दुसरी बार चीटिया आई, दुसरी बार कुद गए, दुसरी बार कहा, तीन बार, चार बा तब अन्यक कहारों ने कहा महाराज हम तो ठीक से चल रहे हैं यह जो नया आया है न यह ठीक से नहीं चल रहा है राजा रोगण अपनी चाबुक बता कर कहते हैं यहे कहार चाबुक जानते हो न अब यदी ठीक से नहीं चले तो में तुम्हारी पिटाए कर दूगा तुम्हारी चिकित्सा कर दूगा जी मालिक कहकर चलने लगे फिर से चीटी आई फिर से खुद गए राजा रहुगन का बस उतर गए पालखी से और हाथ में चाबुक लेकर जैसे ही मारने गए जड़ भरज्जी ने बहुत सुन्दर उबिदेश दिया राजन तुम किसको मारोगे यह तो एक अलग प्रसंग है मैं तो यह कहने जा रहा था कि राजा रहुगन वेराग्य शाली वेराग्य लेकर गंगा सागर भगवत कता सुनने जा रहे थे परन्तो फिर भी उन कहारों के उपर जोर जबरदस्थी और उनको मारने का प्रयास किये कारण दन का अभिमान जडवरदस्थी ने कहा है राजन जीवन में पहली बार जडवरदस्थी अपने मुग को खोले है राजन तुम किसे मारोगे मुझे मार कर भी तुम मार नहीं सकते हो और तुम मुझे ठीक करना चाहते हो पहले अपने दिमाग को ठीक करो सीधा कह दिया एक साधारन कहरने राजा रहुगन को सुराश्टर के राजा को कह दिया तुम मुझे ठीक करना चाहते हो पहले अपना दिमाग ठीक कराओ क्योंकि हम लोग इतने गंटों से पालकी उठा रहे हैं और आप आराम से पालकी में बेटे हो पालकी में बेटे बेटे आपको कष्ट हो रहा है यह तुमको नहीं तुमारे मन को कष्ट हो रहा है तुमारे मन को ठीक कराओ और तुम मुझे मारोगे इस संसार में किसी भी व्यक्ति को तुम मार कर भी नहीं मार सकते हो क्यों? क्योंकि आत्मा नैनम छिदंति शस्त्रानी आत्मा को न तो कोई काट सकता है न जला सकता है न न मार सकता है राजा रहुगन तो सोच में पड़ गए ये है कौन? दोनों आज जोड़कर चरणों में गिर गए आप साक्षाद भगवान तो नहीं जल्दी जल्दी बताओ तुम कौन हो? तो समय एलान करते हुए कहा ना हम विशंग के सुर्राज वज्जरात न तरिशुलात न यमस्य दंडात मैं शिवजी के तरिशुल से नहीं दरता हूँ मैं यमराज के दंड से नहीं दरता हूँ न अगनी अरक सोम विमल विपत शस्त्रात न तो मैं अगनी से डरता हूँ न सुर्य से न सोम से मैं किसी से नहीं दरता हूँ यदि मेरे जीवन में में डरता हूँ तो वैश्णव अपराद से डरता हूँ संके विशम ब्रह्म अवकूल मानाद बताईए आप है कौन तो इस प्रकार जो अपने आपको बड़े मानते हैं जिसके पास धन है धन का अभिमान है वो धन निश्चित किसी का अपराद करवाएगा किसी पर करवाएगा परंतो धन्य है धरीद्र जड़भरत है धरीद्र में जिसका जन्म हुआ धरीद्र का जीवन बिता रहे है देखिए एक धनी व्यक्ति पालकी में बेटा है और एक धरीद्र व्यक्ति पालकी उठा रहा है दोनों भगवान के भक्ते हैं लेकिन अंतर कितना है वो धनी व्यक्ति पालखी में बेटा है फिर भी उसको इतना कश्ट इतना कश्ट कि हाथ में चाबुक लेकर दुसरे को मारने तयार हो गया और दुसरा दरीत्र व्यक्ति राजा रहुगन को विचारा उठा कर गंटों पर चल रहा है लेकिन उसको कोई कश्ट नहीं हुआ यह है दरीत्रता भगवान का वजन करते समय किसी भी प्रकार के कश्ट कानूब हो नहीं और अब जो नारजी बात बताने जा रहे हैं कि दरीत् क्योंकि दरीत्र के पांस पाप करने का समय कहा होता है विचारा अपना बरण पोशन करने के लिए रात दिन महिनत में लगा रहता है उसको खाने के भोजन के वांदे होते हैं अपना खाना जुटाए या पाप करे दरीत्र व्यक्ति पाप से तो मुक्त होई जाता है साथी स साथ मुक्ति को भी प्राप्त हो जाता है नारची कहते हैं मुक्ति को प्राप्त करने के लिए एक साधक में जो गुण होने चाहिए दरीद्र में वह स्वाबाविक होते हैं और हम देख भी सकते हैं जो गाओं में रहते हैं विचारे के पास धन नहीं है दरिद्र है आप देखें शहरों में करोड़ पतियों के घर पर कोई अतिति आएंगे तो कश्ट होगा कि ये को समय पर आगए परिशान करेंगे समय बिगाड़ेंगे लेकिन किसी के गाओं में जाकर देखो गाओं में किसी के घर पर जाकर देखो किसी भी समय पर जाएंगे तो स्वागत करेंगे बिठाएंगे बोजन कराएंगे पैचान नहीं भी होगी तो कहेंगे आप एक दिन के लिए हमारे घर पर रुख जाएंगे कई कई समाई अनेकों समय तक भक्ति करने के बाद जोगोव्य भक्त में आता है वा गोड दरीत्र में जन्म से ही होता है तो बतायों असली यह इसल है और धन्य है वह दरीत्र आरज्जी कहते हैं दरी रो निर अहंस तम्बो दरित्र को कभी भी अहंकार नहीं होता है और अहंकार करना भी हो तो किसका अहंकार करेंगे क्या है कि अहंकार करेंगे चाहकर भी दरित्र व्यक्ति अहंकार नहीं कर सकता है जो अहंकार भगवान की भग्ति में और मुक्ति में सबसे बड़ा बाधक तत्व है जैसे कल नारज जी को हुआ दरित्र को किसी भी प्रकार का अंकार नहीं है और कहते हैं निरस्तंबो और दरित्र निरस्तंब अर्थात सदेव नंब्र होता है सदेव नंब्र स्तंब मानें ये खंबा ये खंबा खड़े का खड़ा ही रहता है कभी जूगता नहीं है, जूखेगा तो गिरेगा विल्लिंग, इस लोक में स्थम्ब शबदा आया है, कहते हैं तरीद्रो निरखम स्थंबो, स्थंब माने खंबा खंबा कभी जूगता नहीं है, जिसके पास बहुत दन होता है। और दन का अविमान होता है, वो खंबे की तर सीदे खड़े रहते हैं जुकते नहीं है परंद दरिधर में निर अस्तंबो कर दोशचने डरिधर सवाब्मी सुखा हुआ होता है स्वाब्मील अनके रदवी में नंब्रता होती है Lord न Taste तो भक्ति का आभूशन है भक्ति का सबसे अच्छा श्रिंगार भक्ति का गहना क्या है भक्ति महारानी के वस्त्र है इत्यादी अनेक अनेक वस्तों हैं परन्तु भक्ति महारानी का श्रिंगार नंब्रता है इतना भी बड़ा भक्त हो परन्तु नम्रता नहो तो भक्त पूर्ण नहीं माना जाता है तो बहुत समय तक भक्ती करने के बाद जो नम्रता आती है वो नम्रता दरिद्र में पहले से ही होती है अतर दरिद्रो निरांस्तंबो मुक्त सर्व मदेरिह और सभी प्रकार के मद से अविमान से दरिद्र मुक्त होता है क्रिच्यम यद इच आपनोती तद्विदी तस्य परमतप और दरिद्र व्यक्ति बहुत बड़ी तपस्या करता है तपस्या तो जंगलों में सादु मात्मा भी करते है और दरिद्र व्यक्ति भी तपस्या करता है परन्तु सादु मात्मा की तपस्या और दरिद्र की तपस्या में क्या अंतर है सादु संत मात्मा तपस्या करते करते कभी कभी तपस्या का अभिमान भी आ जाता है जिसे कल नारुद को आया जिसे दुर्वासा रिश्य को अपनी तपस्या का इतना अभिमान तो इस प्रकार धरित्र व्यक्ति अनकाक्षिड़ किसी भी प्रकार की चानी और इंद्रिया अनुसुश्चन्ति आज कल के अमिर लोग अपनी इंद्रियों को सुखाने के लिए कितना प्रियाज कर रहे हैं कल में एक पेपर के उपर बोजन कर रहा था तो इसमें लिखा था अपनी कमर आच आठ इंच आठ दिन में घटाईए असी हजार रुपया और एड़टाइजमेंट लिखा हुआ है अमिर लोग अपना शरीर कम करने के लिए वजन कम करने के लिए कितना प्रियाज लेकिन होता नहीं है आप देखो के कुछ लोग के पांस जाओगे तो बस वो डाइटिंग में रहते है चोपी सो गंटां लेकिन शरीर डाइटिंग जैसे लगता नहीं है उपकम होता नहीं है यह अमिरी वस्तु ऐसे लेकिन दरीद्र स्वाभाविक उनका शरीर संतुलन होता है नारजी कहते हैं इंद्र याणी अनुसुशंति इंसापी विनी वर कभी भी किसी की हिंसा नहीं कर सकता है कभी भी किसी के बारे में बुरा नहीं सोच सकता है और स्थूद द्रश्टी से कभी भी किसी को मार नहीं कर सकता है क्योंकि खूद दुख का अनुभव कर रहा है तो इस प्रकार दरिद्रों के अनेको गुण, अनेको फाइदे बताते हुए, अब दरिद्र जीवन मिलने का अंतिम फाइदा, अंतिम और सबसे स्रेष्ट, और यह सुनोगे ना तब आपको हो जाएगा यह जो संपतिये गंगा में छोड़कर चला जाओ, इतना सुन्दर ला बड़े बड़े सादू, किसी दरिद्र के घर पर ही जाना पसंद करते हैं, वे सादू कभी अमिर व्यक्ति के घर पर नहीं जाते हैं, दरिद्र स्येव युज्यंते, सादू दरिद्रों के घर पर ही जाते हैं, और इसके जलंद प्रमान चैतनी महाप्रभू, चैतनी महाप कभी भी वियक्ति के घर नहीं जाते तै रह साथ नहीं रहते हैं एक कि एक बार डिप्त भूके बहुत बड़े भग्त थे और उस में कि बंगाल राज़्ा थे प्लता olé इंग वह अड़ है है अगे यद्दत भूक्त थे और उनकी चाहती हैं कि मैं बहुत वह कह दिया नहीं मिलूंगा है शेटनी महाप्रभों ने ना कह दिया तब राजा परताब उद्र ने किसी के ठुड़ू वबात शेटनी महाप्रभों के पास बैजी सारुबुम बटाचारियों को कहा सरुबदामदर को कहा कि आप महाप्रभो को मनाइए कि मुझे एक बार दर्शन दे जेतरियमा प्रवने साफ साफ कह दिया कि मैं किसी धनी व्यक्ति से नहीं मिलता हूं क्योंकि धनी व्यक्ति को मिलने से मुझे भई लगता है कहीं धनी व्यक्ति अपने धन में जितना आ सकते हैं उनका संग करके में भी उनके धन में आ सकते न हो जाओं बड़े-बड़े संत, बड़े-बड़े सादू धनियों से बहुत दूर रहते हैं देखिए ये शुद्ध संतो की बात है कल्यू के सादू तो धनियों कोई पकड़ते रहते हैं धनी मिल जाए और उसकी जेब खाली खो जाए कल्यू के सादू की ये स्थितिय है मैं तो सच्चे सादू की बात करता हूँ आज भी हमने इसे इसे सादू देखे है जो धनियों से कोसो दूर रहते हैं धनियों से मिलते नहीं है तो दरीद्र का सबसे बड़ा लाब बताते हुए कहते हैं दरीद्र स्येव युज्यन्ते सादव समधर्शिन सद्विक शिनोति तमवर्शम तत आराद विशुद्यति धन्य है वह दरीद्र जिनके घर पर सादू का आगमन होता है आज इन दोनों के जीवन में मद उत्पन हो गया है अभिमान उत्पन हो गया है नारजी मन इमन में सोच लिए इसका कारण इसका कारण इसका धन है धन का अभिमान है अब मैं उसे इन दोनों को ऐसा श्राप दूँगा जिसे ये दोनों दरीद्र हो जाए और दरीद्र होकर अपने जिवन को शुद्द कर ले तो इस प्रकार नारतमनी अब अपने मन में सोच रहे हैं कि इसको दरीद्र करने के लिए मैं क्या बनाऊँ इसे क्या बनाऊँ कि जिससे ये दोनों दरीद्र हो जाए तो अब नारतमनी को चार घंटा सोचने दीजिये चार घंटे के बाद पुना साठे-चार बजे नारतमनी इन दोनों को श्राप देंगे और जैसे ही नारदमुनी श्राप देंगे ये दोनों कांप जाएंगे और कंपी तोकर दोनों नारदमुनी के चरणों में गिर जाएंगे फिर नारद जी अपने श्राप को थोड़ा कंसिडर कर लेंगे और श्राप के साथ साथ बहुत बड़ा आशिरवाद दे देंगे कि मैं तुम्हे वरुक्ष तो बनाऊंगा लेकिन जाओ आपके अनुग्र से आपके प्रार्तना से मैं तुम्हे आशिरवाद देता हूँ तुम वरुक्ष तो बनोगे परन्तु नंद बाबा के प्रांगण में रुक्ष बनोगे और साक्षात कृष्ण तुम्हारा उध्धार करेंगे अब शाम की सेटिंग में सुगदेव गोस्वामी अपना केमेरा फिर से गोकुल में लेकर आ जाएंगे कुछ लोग कहते हैं प्रभू आपने वो दामदर लिला क्यों बंद कर दी और यह क्या शुरू कर दिया परन्तु बागवत में जिस करम से और बागवत में शुगदेव को सामी ने जो करम रखा बिलकुल परफेक्ट है क्योंकि ये सब कुछ ये सारी वस्तु हमारे जिवन के लिए जरूरी है अर्दात ये सिद्धान्त ये उब्देश्व के आवशक्ता है अब शाम के सिटिंग में फिर से हम गोकुल में जाएंगे जहां भगवान से क्रिष्ण अपने मन में कुछ सोचेंगे कुछ और फिरुद्दार करेंगे स्तुति प्रार्तना तीन सत्र वाकी हैं इन तीन सत्र में देर्य से इन कताओं को सुनें अपने जिवन को धन्या कीजिए परंतु सभी लोग अपने प्रिस्थान पर बैटे रह दिन में से प्रतन हंग है भजन तो है कि शिम्ह Bakवत के पोथी यात्रा होती है किर्थ औहां यहां प्रवचन फिर प्रशाद भी होता है यसे वागवत के ही अंग की हाँ और इसी में भागवत का एक अंग है अनुमोदन ध्यान से सुनिए अनुमोदन का आर्थ होता है कि हमने जो भागवत कथा सुनी इन कथाओं के द्वारा उपदेश के द्वारा हमारे रदे में क्या प्रेणा मिली इस भागवत कता में हमें सबसे अच्छी बात कौन सी लगी और इस भागवत कता को सुनकर मैं मेरे जीवन में क्या संकल्प लेने जा रहा हूँ मेरे जीवन में क्या परिवर्तन आया ये सारी बात श्रोताओं के बीच में उपस्थित करने जाई इससे क्या होता है अकेला वक्ता मात्र अपने अकेले भाव से शोताओ को कृतार्थ नहीं कर सकता है अतर शोताओ को भी फ्रंट में आकर स्टेज पर आकर एक एक करके अपना अनुभाव अपना भाव व्यक्त करना होता है कि जो भाव सब के रदे में स्थीत हो और सब के रदे में भगवान की भक्ति नाचने लगे तो हम आज से अनुमोधन विधी प्रारम करने जा रहे हैं जिन जिन भक्तों को अपना अनुमोधन करना हो अपना भाव अपनी खूशी अपनी प्रशंसा व्यक्त करनी हो तो अपना नाम लक्ष्मितर प्रभू से लिखा सकते हैं और एक-एक करके आपको यहाँ पर बुलाय जाएगा लेकिन ये अनुमोधन कार्यकर्म प्रारंब सर्वग्य क्रिश्न प्रभू से करना जाता हूँ सर्वग्य क्रिश्न प्रभू यहाँ पर आए और अपना प्रतम अनुमोधन सभी शुरताओं के बिच में प्रस्तूत करें सरवके क्रिश्ण प्रभू शिशिरादा गिर्धारी मंदिर के वरिष्ट भक्त हैं और अनेकों वर्षो तक शिशिरादा गिर्धारी मंदिर में उन्होंने सेवा प्रदान की जो बूक डिस्टिबुशन रादा गिर्धारी मंदिर के संकिर्थन डिपार्टमेंट की सेवा कर करते थे और अब वे लगबग ऐसी प्रतिशत व्रिंदावन में अपना वास कर चुके हैं ब्रजवासी बन चुके हैं लेकिन फिर भी हम जैसे बच्चों पर एक कृपा करते रहते हैं और उनी की कृपा से हम यहां पर भागवत गता करने के लिए समर्थ होते हैं आए इनका स सभी भक्त धेरिय से और ध्यान से सुनेंगे हरे क्रिश्ण हम सभी का परम सुभाग्य है कि चरण कमलों में बैठ करके परम पावन तेर्थ शुक्ताल नाम में यह खता सुनने का सुभाग्य हमें मिला है और यह वही इस्तान है जहां पे श्रील सुखदिव गुस्वामी जी ने परिक्षित महराज को पहली कथा स्रवन कराई तो यह बहुत अपने आप में हमारा सुभाग्य है कि हम सब यहां इकटे हुए है और विशेश करके भगवान कृष्ण की बाल लेलाओं को हम शमन करने हैं और उसमें तो जो दामदर लिला जो प्रभुजी ने टॉपिक लिया है बागतम का बहुत ही सुन्दर लिला प्रभुजी ने बहुत सुन्दर तरिके से आचारियों के टीकाओं के द्वारा और अलग-लग धंग से समझाने का में प्रयास किया जो लिलाएं हमारे सुन्ने से हमारे हर्देस परशी है मन को लुभाने वाली, मन को आनन प्रदान करने वाली हर्देस परशी लिला सुन्ने को मिली और कथा के अंदर में एक सबसे अच्छी बात लगी है वो यह कि प्रभुपाद जी की परंपरा के अंतरगत सारी विवस्ता चल रही है कि मंगला आरती करना उसके बाद में नरसिंग आरती, तुलसी आरती, सब जने साथ बैठ करके जब करना ताकि जो भक्ते बाहर से आएं हैं और जिनको प्रभुपाद जी की संस्था के बारे में जादा जान करें नहीं हैं वो यहाँ पर ही मिल रही हैं उनको ताकि वो यह चीज घर पे भी ले जा सकते हैं जब आप अपने अपने घर पे पहुँचेंगे तो वहाँ जाकर के भी आपको यही करना चाहिए नियमे तरुप से जल्दी उठना जब करना और भगवान के कथाओं को सुनना प्रभुजी के टेप, टेप, सीडीज, डीवीडीज मिल रही है और इसी तरह से हमारे दूसरे आचारियों की भी मिलती है तो इस पकार से आप उनको ले जाकर के वहाँ श्रवन कर सकते हैं और अपना जीवन सार तक कर सकते हैं तो यह बहुत सुन्दर व्योस्ता प्रभुजी ने करवाई है तो यह बहुत अच्छा लगा और प्रशादम और रहने की व्योस्ता भी बहुत सुन्दर है दामोदर लीला के पीछे कारण क्या है, अगर विचार करें, तो कारण है कि यशोदा मय्या बगवान कृष्ण को स्थनपान करा रही थी, और बगवान भी बड़े आनन से स्थनपान कर रहे थे, लेकिन जैसे ही यशोदा मय्या को यह ध्यान आया कि अंगेटी पर रखावा दूद, वो भी कृष्ण के लिए था, कि पदमद गंदा नाम की गाय का जो दूद है, उससे अल्टिमेटली माकन बनाना था, वो भी कृष्ण के लिए था, लेकिन तत्यक्ष्ण में कृष्ण भगवान को उतार करके, यानि उनकी अवेहलना करके, और वो अंगेटी पर र लेने के लिए, और मेरी अवेहलना की जा रही है, तो ये उनको अच्छाने लगा, तो हमें भी इस, इसमें एक बहुत बड़ी उपादे शिक्षा है, वो ये है कि भगवान को अपनी अवेहलना करना अच्छाने लगता है, तो जब हम जब करें, यान जब कराया जाता है, तो जब हम जब करें, महामंतरत का जो हम उच्छारन करते हैं, इसको ध्यान पूरवक सुनना चाहिए, क्योंकि बगवान और बगवान के जो नाम है, ये अभिन्या है, इसमें कोई फर्ग नहीं है, जैसे हम जब करते हैं, अरे क्रिश्टन, हरे क्रिश्टन, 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 हरे हरे, हरे, राम, हरे, राम, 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 हरे, हरे, ये जब हम जब करते हैं, इसको बहुत अच्छे तरीके से, इसको धान से, कांजों से सुनना चाहिए, और प्रभुपाज ने इस भी switch off करके रखना है, ऐसा नहीं कि जब कर रहे हैं और किसी का मोबाइल आ गया या कुछ काम याद आ गया तो हम मोबाइल कर रहे हैं तो don't do anything don't do any activities except chanting जब करते समय केवल हमें जब पर ध्यान देना है और कोई काम नहीं करना है दूसरा don't think anything except chanting मन जैसे अभी बता रहे थे कि मन में विचारों की नदी है कई प्रकार के विचार, संकल्प, विकल्प उठते रहते हैं, चलते जब रहते हैं मन हमारे हाथ में तो माला घूम रही है लेकिन मन कहीं दूसरी जगे घूम रही है तो ये जो है हरी नाम के प्रती अपराद बनता है और भगवान को अपराद पसंद नहीं है जैसा कि ये दामोदे लिला से पता लगा कि दामोदे लिला में माता ये अशुदा ने क्रिश्ण को उतार के बिठा के रख दिया दूद स्तनपान बंद करया तो भगवान को अच्छा ने लगा इसी तरह से जब जब हम करते हैं तो ये भी भगवान का नाम भगवान से अब इन है तो हमारा मन केवल जब करते समय केवल उसी पर ही कंसिंट्रेट करना है ताकि हमारे से नाम अपराद नहीं हो अगर नाम अपराद से हम बचे रहेंगे तो हमें जैसा कि आपको बताया दस नाम अपराद हम रोज पढ़ते हैं दसवा नाम अपराद क्या है भगवान के नाम को ध्यान पूरक जब करना ताकि हमें अभिष्ठ सिद्धि प्रापतो जो की है स्री कृष्ण प्रेम तो हमें स्री कृष्ण प्रेम को अगर पाना है तो हमें जब पर बहुत अच्छी तरह ध्यान देना पड़ेगा अगर जब पर ध्यान नहीं दिया अगर हम अपराद करेंगे तो हरी नाम अपराद होगा और हमें नाम अपराद होने से हमारे से कृष्ण प्रेम उतना ही दूर चला जाएगा जितना की पहले था अगर लाख-लाख साल भी अगर हम जब करते रहेंगे और अपराद के सहीत अगर जब होगा तो कृष्ण प्रेम उतना ही दूर है तो ये बहुत जान देने वाली बात है इस लीला से कि भगवान को भगवान को अभेलना पसंद नहीं है इसी प्रकार से नाम जब करते समय केवल हमें जब करना है सोला माला जो बता गई है वो आराम से बैठ करके ठीक से इसे सुनिए और चब करिए और प्रभपाजी ने इसके लिए विशेश तोर पर ये ही बताया है कि don't do anything and don't think anything except holy name हरी नाम के लाओ और कुछ नहीं सोचना जए और आज जो विशेश करके जो टोपिक आया बड़ा उपादे ही है धन का अभिमान प्रभुजी ने बहुत सुन्दर व्याक्या किये नाना प्रकार से जो व्याक्या किये वाकर मैं ही हम सब लोगों के लिए है नारजी जो मन में विचार जो नारजी सोच रहे है इसको प्रभुजी ने बहुत अच्छी तरह से इसको बताया तो ये सब के लिए सिक्षा है तो बाकी सब अपने मन में जरा विशार कर लीजिए कि किस प्रकार से हमें मिथ्या अभिमान से दूर रहना है पत्प्रतिष्ठा के अभिमान से दूर रहना है दन के अभिमान से दूर रहना है क्योंकि सब कुछ दिया हुआ ठाकुर्जी का है सब कुछ ठाकुर्जी का दिया है ठाकुर्जी की सेवा में आप लगा सकते हैं से प्रेम से किसी भी प्रकार से सेवा में लगाए बागवत कता सप्ता करा करके लगा सकते हैं वैशनों के प्रिशाग की सेव में लगा सकते हैं, मंदिन निर्मान में लगा सकते हैं, तो इस प्रकार से इसका उप्योग कर सकते हैं, तो हमारा जीवन सार्तक होगा, हरे कृष्णा, इतना ही कहे करके मैं अपने वाने को विराम देता हूँ, और लाल गौन प्रभु को फिर से हम आभार प्रकड करते हैं, अभी वादन करते हैं, एक बार हरे कृष्णा मंत्र बोल करके, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, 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 हरे हरे, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare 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 Krishna Prabhu Ji, बहुत बहुत दन्ने हुआ आशिरवाद भी देते जाएए Hare Krishna Prabhuबाजी का और माराजी का आशिरवाद देखिए माराजी एकनम प्रसंद मुद्रा में है तो माराजी का आशिरवाद है यही चाहिए हमें Hare Krishna Hare Krishna अभी मैं निवेदन करता हूँ स्री मधूचन्दा प्रभू जो हरिद्वार से है कृपिया स्टेज के पास आए और अपनानों मोदन प्रस्तुत करे मधूचन्दा प्रभू मधूचन प्रभू हरिद्वार में ही रहते हैं यह भी धाम बासी है और कुछ समय पहले हिमालाई की तलेटी में गड़वाल में हमारी भागवद कथा का आयोजन करवाया था अनेक लोगों ने इनका लाब लिया था आईए मधूचन प्रभू का हम स्वागत करते हैं कृपाल कृष्ण महाराज के सिश्य है परम शुक्ष्द्य भकते हैं करेकराज्चन अभी अभी प्रभुजी ने कहा है हम लोगों का परम सोबहाग्य है हम लोग इतने सोबहाग्य साली है जिन को एक भाग्वत कःथा मृत पांद करने का वो मिला है जो कःथा मृत देवताओं को आज तक सुलव नहीं हुआ है इंदर चंदर सुर्ण आधी देवताओं को जो सुलव नहीं वह आज तक वो हमें आज इधर हमें इस साथ पिछले पांच दिनों से वो सुलब हो रहा है बताईए इतने भगिया सारी कौन होंगे परिक्षित जिन्हें सिर्फ एक ही बार कता सुनी थी और वो इधरी से सीधे बैकुन धाम चले गए है यहां से डिरेक्ट रोड जाती है कहां भगवान के बैकुन धाम में भगवान के गुछ धाम में सीधी से बिलकुल सौर्टकट है अर्थ क्या है इसका यह कि अम लोगों को इस रहेcover नहीं कहीं कता सुनते हैं हम लोगों को इन कताओं को पीना चाहिए भागवत में कहीं केवल सुनने के लिए कहीं नहीं लिखा हुआ है केवल पीने के लिए लिखा है कल भी परसुमी प्रभुजी नहीं कहा है पीवत भागवतम रसमालया यह केवल पीने के लिए क्यों और अन्य सास्त्र या वेद पुरान सुनने के लिए और पढ़ने के लिए कहा है मगर बाहिचान उदर से निकल सकता है कि मेरे जैसे कोई बुद्धु आदि में होगा तो वो सुनता ही कम है सुनाई कम देता है मगर अगर हम कानों के द्वारा इसको पियें यो डायरेक्ट सीधे हिर्दय में जाता है और जो बात हिर्दय में पहुंच गई वो कभी भूल नहीं पाते है भूलेगा कोई कभी नहीं और इसका अर्थ यह है कि हम को उसके अनुसार तदा अनुसार आचर्ण करना चाहिए आचर्ण जब तक सुद्ध नहीं होगा भागबत के अनुसार सास्त्रों के अनुसार आचर्ण नहीं होगा तब तक हमको उसका पूर्ण फल नहीं मिलेगा क्योंकि ही इसको आचन करने के लिए भागवत को अपने हिर्दाय में उतारने के लिए सबसे पहले नियम हैं, बिदी हैं पर उचे ने पिछले पांच दिनों से क्या-क्या नहीं बताया पर इसको अमल हम कैसे कर सकते हैं, जब हम उसको पीएं इसलिए भागवत को पीना चाहिए, केवल पीना यह चाहिए भागवत सारे बेद पुरानों का सार है उसको पी करके अगर हम चलेंगे, उसमें अपने आप यह सब अपने आप चेंज हो जाता है अपने आप उसमें परिवर्तन आने लगता है और ये परिवर्तन आप देख रहे हैं दूर जाने के ज़रों ये सब इधर बैठे हुए हैं ये इधर बैठे हुए हैं प्रभुजी बैठे हुए हैं ये सपेद कपड़ों वाले जितने भी हैं आप देख रहे हैं अगर हम इस परकार अगर चलते रहें, यह अवस्य है कि हमारे लिए भी सौटकट वैसा ही होता रहेगा, जैसे स्री परिक्षित महराज के लिए हुआ, और अब जो हमा इधर जो कथा आज जो इस सत्र में जो चड़ी पिछले पांच दिन से, वो केवल और केवल भगवत की कि ब्रह्मन है, भगवान हमारे प्रभु कितने दयालू हैं, कितने किरपालू हैं, जीव के उपर उनकी किंतनी किरपा है, वो दरसाती है, भगवान इस संसार में अबतार लेते हैं, या अंसबतार लेते हैं, कैसे खुद आते हैं, वो किस लिए आते हैं, जैसे प्रभु जी आप ने सुना है पिछले पांच जिनों से सुन रहे हैं भगवान किसे को मारने काटने के लिए नहीं आते हैं अरे मारना काटना तो वहीं से बैड़ बैड़ के सिर्फ वहां से इसारा कर दें तो सब कुछ हो जाएगा लक्षमानी जो कहते हैं भिरुकुटी बिलास ग्यारोय असकंद में भगवान उदभ से कहते हैं क्या कहते हैं अनुगराय भक्तानाम मानुसम देह मासृता बजते तादिर्सी कृड़ा यासतपरत्यु जयात भगवान मैं इस संसार में केवल भक्तों के साथ केलने के लिए आता हूं आनंद लेने के लिए आता हूं अर्द बर्स में इतनी पृत्त भूमी है यहां भगवान केवल खेलने के लिए आते हैं अपने भक्तों से आनंद लूटने के लिए आते हैं क्योंकि उन्हें भी आनंद चाहिए जैसे बालपन में मागा पाथसले प्रेम चाहिए अपने सुना वगवान कितनी मीठी सी बात है भगवान सुरी करिश्ना हंडे को तोड़ दिया दही के किया अपने मटगा को फोड़ दिया और वो दही सारे पूरे फरस में फैली हुई है आप लोह जानते हैं हमको पता है दही जब मिलोई जाती है तो उसमें आधा मिलोई जाती तु उसमें का होता है नीचे दही जो गाड़ा हो जाता है और उसके ओपर एक मक्षन जो एक तराई जैसे बन जाती है उपर तरी जैसे लग जाती है और जब वो गिर जाए तो सारा फर्स जहां भी गिरा हो एक तम चिकना हो जाता है तो मैं देख रहा था भगवान कर्षन को उसमे चल रहे थे जो चुपने के लिए। तो मैं देख रहा था बगवान कैसे चैने घुमक ठुमक आक पाओं उदेर ऑनता एक पाओं उदर ठुमक ठुमक चल रहे थे अपमों कैसे चलते हैं थोरी दिदे बात में देखाता हो और अपने पाउं के निसान छोड़ रहे थे आपने अइसास किया है या भगवान तो माया पती हो अपने पाउं के निसान नहीं छुट मिटा सकते थे कोई जरूरी था है अपने पाउं के निसान रखे जरूरी था नहीं अपने वो चाहते है तो पाउं का एक निसान नहीं रहता मगर उन्होंने अपने पाउं के सारे निसान रखे और पाउं के निसान निए उसे भगवान के पाउं के चर्व चिन नहीं उसमें है क्यों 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 कि हमारे भक्त जब मेरे पास आएं कहीं भटक न जाए सीधे डिरेक्ट आए देख रहे हैं न कनिया यहां से गया है यहां से गया है कि नहीं है फिर ढूंडने के ज़्यादा जरुत ही नहीं है हम सब के लिए भगवान अपने चरन चिन छोड़ गया है किस रूप में भागवत के रूप में गीता के रूप में सो आरे कि अगर मेरा भक्त कहीं भटक जाए तो यह रास्ता उसके लिए भगवान खुद कहते हैं कि मैं अपने भक्तों के लिए रास्ता छोड़ रहा हूं बताता हूं बार बार कैसे जाना है कैसे जाना है क्या करना है कहा जाना है सब के सब अपने आप ही पता रह जाते हैं अपको दिखाऊं के भगवान कैसे चल रहते हैं ब्याश जी के पीछे देखो सब आँखें उपर करो देखो क्या है कैसे चल रहे हैं मैं देख रहा था उदर से बैठ बैठ के क्या भगवान ठुम कठुम देख रही हैं, कहीं मेरा भक्त कहीं बहुत पिछ रह तो नहीं गया बहुत पिछे तो नहीं रह गया अगर बहुत पिछे रह गया तो थोड़ा रुक जाते हैं थोड़ा सा देख रही है मया कहीं देख तो नहीं रही है यह हम सब लोगों के लिए एक मीठास है क्या बोलते हैं उसको इतनी मीठास है अगर हम इसको ध्यान से मन के उससे अगर हम देखें इतनी बड़ी मीठास है मैंने देखा है वहाँ पर बैट करके जब ये लीला प्रभुजी बता रहे थे न बहुत सारे लोगों क्या आंसु अस्र पूरीत हो थे आंके रो रहे थे लोग क्यों ये लीला इतनी हिर्दैस परसी है इतनी हिर्दैस परसी है अगर उसको ध्यान से अपने मन से अगर सोच करके बताए या पढ़े या सुने तो ऑटमेटिक उसके हिर्दै में यही भगवान का प्रशाद है, भागवत का प्रशाद है, और भागवत का ठल है, एक महात्मा है हमारी हरदवार में, वो हमको बहुत मजाकिय डंग से पूछ दे, आओ भगधराज, क्या हो रहा है, तो हम उनसके पास बैठते हैं, वो बताते हैं, क्योंकि हमारी प्रकार के सि का एक थे बढ़िए कि कुछ हम करें ठीक ठाक हो रहा है, क्योंकि हमारे अंदर ताकत तो है नहीँ, वह भक्ती तो हैनए, क्यू है mounted ऑपने आपको बहुत बढ़ा उने, अरे हम छुद्रिजीव हैं, एक बड़े होई हैं, लेक बड़े हु हैं, हमारे कर्मों के अनसारे हम तो किसे पता रहा है, उन्होंने एमका यह सूतर बता है, बहुत बढ़िया, और यह सब के लिए आप लोगों के लिए, वो क्या, तो बोला, देखो, साम को तुम जब सोते हो न, तो थोड़ा सा दो मिनट रुको, और यह सोचो अपने हिरदय के अरदय से, कि जो कुछ मैं कर रहा हूं, जो कुछ मैं सुन रहा हूं, जो कुछ मैं पूजा, पाठ, तपस्या, जो कुछ मैं माला, जो कुछ मैं कर रहा हूं, क्या उससे मेरा मन संसार की आसकती से छूट रहा है, और वही मन भगवान के चरणों में उसी स्पीड से, उसी अनुकर्म से, किस अनुकर्म से आज तक हम पतने इसके अंदर इतने हुते थे अगर हमको किसी ने बता दिया तुम्हारी पतनी हॉस्पिटल में एडमिट हो गई हम तो छटबटा जाते थे बाब रे बाब नोकरी नाकरी सब छोड़ देते थे उधर जाना यह जो वो आ सकते वहां थी क्या उसी स्पीड से उसी कर्म से वो ही स्पीड से क्या हमारा मन भगवान के चलणों में लग रहा है संसार से छूट रहा है और भगवान के चलणों में लग रहा है यह अनुभूती है अगर तुमारी हिर्दय में हो रही है तो हे भक्त राज, ऐसे बोलता था मेरे, बोलता है, हे भक्त राज, समझ लो, जो कुछ तुम कर रहे हैं, वो बिलकुर ठीक हो रहा है, सही है एकदम, और अगर नहीं हो रहा है, तो समझ लो, गरबर है मामला, ठीक नहीं हो रहा है, तो मैंने का, अगर ऐसा हो रहा है, तो फि को अच्छी सिक्षा मिलेगी तो सही मगर वो कुछ इस प्रकार रहेंगे कि जैसे माना यह मेरे गुरु भाई हैं और बहुत बरिष्ट हैं वो तो भगवान को प्राप्त कर चुके हैं तो वो तुमको ठीक ढंग से ठीक बताएंगे ने जैसे तुमको चाहिए क्यों हमारे अं तुम्हारे अंदर जो कुछ बाकी रहे गाए वो बता देंगे ए बराना ऐसा कर तुम्हाने यह नहीं क्या ऐसा करो वो बताएंगे उससे क्या होगा तो वो मेरे लिए बताएंगा मैं उनके लिए बताएंगा इससे क्या होगा वो मेरे लिए बताएंगा तो मैं उन अबग जाएंगे क्योंकि यही ये कर्म है घर में बैठे या उस बैठे कुछ नहीं हो जैसे यहां जैसे वहां एक प्रभुजी है हमारे तो वो रोज भागवत सुनते हैं पढ़ते हैं मगर जो फल मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता है क्यों बहुत सारी संकाएं कई पर वो संस्कृ प्रभुजी के पास आये कथा में तो कितना टाइम नहीं होता है जहां पर संकाव होती है उन से पूछने का समय मांगिए प्रभुजी ऐसा आपने कहा था मेरी समझे ठीक से नहीं आए आप बताएंगे जरूर बताएंगे तो इस प्रकार अपनी कल उसका संका समाधान हो ज अगर अफ्रिबिह हम हम अपनी परिक्षा लेने है था क्या होता है भागवत सुनने का करने का फल क्या है ज़ी ज्यादद तो नहीं भोल दिया थोर था moje 1 मिनट एकपन ऐस भगवान खुद कहते हैं क्या कहते हैं bhaagvaAsma भागवत को सुनने पढ़ने से क्या होता है बोणा पर दिर्ष्ट आखिल आत्मनी और सुकदेब जी कहते हैं दिर्ष्ट आत्मने स्वरी तीन दो लाइन वही है लास्ट भी चेंज है तो यह अगर ठीक सा अपर भुझी बूरे लेट हो गया अब जाना कहते हैं आप लोग कई बैश्णों अगर नाराज हो गए हैं खाने में भ आथविज्यटा आएमत पनष्णणथे करता हुआ समय ऑरे क्रिश्णा मुझी नारे करस्ट आढारे Semana करें अघम्रीन करता हूं मौन सिंग पुरोहिद जी जो मुझे बता रहे थे कि मैंने जब लालगों दोगों के पहली कथा सुनी तो मैं अपने आपको कृष्ण का दास समझने लगा लेकिन जब ये कथा सुनी तो अब मैं कृष्ण को अपना पूत्र समझता हूँ मंच पर विराजमान परमसरदेह पराता इस्वर्णिय संत सुरूप लाल गोविंदास जी महराज को मैं सादर प्रणाम अर्पित करता हूँ मैं तो सिर्फ के जी का छात्र हूँ अभी और मेरा सोबा के हुआ हम लोग एक आदिवासी एरिया में रहते हैं मैं हम लोग राजस्तान के हैं मारवाडी है हम लोग आदिवासी एरिया में रहते हैं हम लोग और मेरा सोबा के था और मैं मेरे जीवन के बारे में बता रहा हूँ मैं मुझे इस गीता के वगरा इतना ग्यान नहीं है, मैं मेरे जीवन के बारे में बताता हूँ, मैं बहुत ही, मैं पूरा एक पागल जैसा होने की इस्तिती में था, चार-पांच महीने, छे महीने पहले मेरी घर्म पत्नी का आफसान, उनका मृत्य हो गई थी, उसके बाद मे मैं रात-रात मुझे नीन नहीं आती थी, उसके वियोग में मैं पागल जैसा मतलब यासा हो गया था, तीन-तीन, चार-चार, दस-दस माईल ऐसे चलत के जाता था, फिर साम को ऐसा वापर लोट के आता था, और जब ठक जाता था, तो मैं सो जाता था, तो उसमें मेरा सोभा कि राजस्तान के एक गाओं के अंदर पाली के पास में एक कथा हुई, तो उसमें उन्होंने बताए कि ऐसा वो लोगों ने बताए कि इसकौन वाले आने वाले है, तो इसकौन के नाम से मैं परिची था, मैं भी मुबई के अंदर 43 एर्स रहता था, तो मैं बहुत सी बार ज परिच्न सुरूप में उनको देख करके मुझे बहुत ज़्यादा आनद हुआ, बहुत अच्छा लगा, और मनी मन मैंने उनसे का कि मुझे आप खाली लेके जाओ, जो भी असुई था होगी उसको भी मैं सहंत कर लूँगा, सादकों और माता हो, ये बिलकुल सच बात है, मुझे इनका वो भागवत सुनने का अगर मुझे सोबा के नहीं मिलता है, तो साइद में यहा प досुछा yaptा, मैं इसमिति प्रह्म्म हो गया था, मुझे इतना घ्यान नहीं था, मैं कुछ का कुछ ऐसा हो गया था मैं इनका जो भागवत का मैंने सरवन किया वो खाली पांच दिन एक लोकी कारे के लिए मुझे दो दिन बीच में छूट गई हो और मैंने जो इनके स्री मुख से जो भागवत सुना मुझे मैं तो बहुत सी बार में भागवत में ऐसे जाने का थोड़ा थोड़ा सुनने का मोका मिला है पर इनके स्री मुख से जो सुना और जो मुझे आनन्द आया तो जिन्दगी में मुझे ऐसी ऐसी कभी ये सुनने का मुझे मतलब ये ऐसी चीज मैंने सुनी नहीं हो इतना आनन्द आया इतना आनन्द आया कि वो दिन से ही मैंने सं मैंने seven step to success आपका जो मेगा सिटी के अंदर जो बुरी बली में आपने जो सेमिंदार किया था वो सेमिंदार की मैंने कैसेट खरी दी मैं वापस धर्मपुर में गया तो हमारे जो साथ वाले हैं तो हम लोग अफिम लेते हैं अफिम बगेरा मुझे बोलता है आप ऐसे नहीं करेंगे तो हम आपकी क्या मनवार करेंगे आपको चाय काफी पीना चाहिए तो मैंने उनको seven step to success की पंदरा नंबर की कैसेट लाश्ट दिन की मैंने cassette मैं और मेरी माता जी वहाँ पे बैठी है मैं और मेरी माता जी हम लोग उसको बार-बार वो cassette को पंदरा नंबर की cassette को सुनते थे हमारे अंदर एक वेरा की जैसा उत्मन हो गया और मैंने उनको जाके दुकानदार को जाकर के मैंने समी नहीं मेरे घर के अंदर मेरे घर के अंदर मैं और मेरी माँ और मेरे बच्चे कोई लसन खाते हैं। वो एक दो एक दम नौजवाने वो पीते हैं वो मेरे घर में हम लोग सिवाई दूद के कोई ये चाई पीना भी हमने बंद कर दिया है लसन कांदा है लसन है हमारे पूरे परिवार ने उसका बाई कॉट कर दिया है कांदा है वो मैं अभी लाके उनको देता था मैं अभी यह से जाओंगा तो मैं मेरे बच्चों को मेरे पूरे परिवार को मैं संदेश दूँगा कि बेटा मैंने मेरा जीवन हमारा जीवन हमने काली मजूरी की है यह कछी लोग हमको बोलते थे हमारी दुगाने थी उदर हम लोग को बोलते थे कि तमया काली मजूरी करो ज अज़े तक यह धन कमाने के लिए मेरे पुरे शरी को में ने गिजदिया, यह चलने में जो यह तकलीफ हो रही है, जो काम आदमी कम से कम हाट दस गंटा करता है, मैंने अठारा अठारा गंटे दुकान के अंदर काम किया धन कमाने के लिए मेरा जीवन पूरा मेरी वाइब चली गई मैं पागल जैसा हो गया और मुझे उसका जो फल मिला वो मैं बताता हूँ मैं अभी नित्य सोला माला का जाब करता हूँ ये गास्ट में बैटा हूँ जूट नहीं बोलना चाहिए कभी कभार ऐसा होता कि कभी ऐसा कोई काम होता तो वो दिन थोड़ी कम माला होती है पर मैं चलते फिरते जैसे मैं तो खाली बील बनने का काम करता हूँ पर जैसे ही गराग चला जाता है मेरी माला चालू रहती है गराग उदर देखता है काम होसा मेरी माला का जाब चालू रहता है बराबर इस डंग से मैं मेरा जीवन जीता हूँ तो मैं तो आप लोगों से ऐसी अपिल करता हूँ सुनो पागल होने की बजाए अच्छे डंग से जीना वो मनुश्यता कहलाती है मेरे भाईयों बेनों मैं आप से कहता हूँ कि अभी आने जो कुछ ऐसा यह रस्ता जो अभी आप नहीं पहुंच पाए है तो भी मतलब वो सब छोड़ने की कोशिश करो छोड़ दो वो मैं आपके सामने देखो मैं पूरा तंदुरुस्तू यह पहर अभी तोड़ा खराब हो गया यहां से एक दम पूर्ट में यह अच्छे टंगसे हों में और मैं गुरुदेव से अभी हमारे जो गुरुदेव है मेरी माता जी अभी बोलती है और हमने आपको गुरु बनाने का अपले आप हमारी उमर में मेरे से छोटे हैं पर ग्यान अवेसा बड़ा होता है आप ग्यानी है इसके लिए उपर बैठे और हम आपके नीचे बैठे साथ ओग और हम आपको दंडवत प्रणाम करते है गुरुदेव मेरी माँ की तो उमर बहुत अब कम है मेरी माँ आपको गुरुत के रूप में सुईकार करना चाहती है और मेरी ऐसी दार्णा की मैं आपके गुरुको मैं गुरु बनाऊ और आपसे हमेशा में तो हमेशा शिक्षा ही लेता रहूँगा सुनो हर तरह से जीवन में मेरे शान्ति है सुख सांती मेरे को मिली है मेरी भाइब कही इसका कोई मुझे गम नहीं था यहां पे जो पोथी हमको मालूम नहीं थी जब मालूम पड़ी मेरी भाइब को भगवान की प्राप्ती हो जावे इसके लिए मैंने ये पोथी खरी दिये ये पोधी मैंने इसके लिए मेरे पिता जी के इसके लिए उनकी आत्माई मेरे दादा जी वगएरा ये जो कूस वावड वगएरा होती है हमारे घर में वगएरा ऐसी होगे उन आत्माओं को जानी मेरे जानी अनजानी आत्माओं को भगवान की प्राप्ति होए इसके लिए म मेरे लिए कुछ नहीं है, मैं तो आप से एकी अपील करता हूँ, प्रभु जी में केज जी का चात रहूं, आपकी कृपा द्रेश्टी मेरे उपर बंदी रहे, और मैं भक्ती मारक पे आगे चलता रहूं, मैंने बहुत मैनत किया, काली मजूरी किया, मैंने सुनो, और मुझे जो कुछ मिला है, मेरा मैनत का फल मुझे नहीं मिला है, मुझे जो कुछ जितना मिला है, प्रभु प्रसाद मुझे मिला है, मुझे प्रभु प्रसाद मिला है, मैं मेरे जीवन से बहुत संतुष हूँ, और मेरी कैपेसिटी से उपर भगवान ने मेरी की लोटरी लगा दि मैंने आपको एक पुरा मेरा जीवन मेरे पास जो कुछ था मैंने उनको दे दिया है आप मुझे खाली दो रेम की रोटी चाहिए दो कफड़ा जो मेरे कुछ नहीं चाहिए सब कुछ हमने उनको दे दिया है अब हम स्वतन रहें चाहिए दीवाली की सीजन होए चाहिए कोई से पर जा है जहांब किया को दो है। सब्थी सिजनों मेरे पूछर को मेरे चाहिए भगवाल कामता सब्सक्रान सक्राइऄा का मेरत मीरे थाध्या होगा है। कि तो मारत शालन विए भेन स्युक्तों को शेयर लीए ये गुरुदेव, ये मैं आप से, बहुत्वान मेरे पुत्र के समान है, ऐसा मैं अभी समझूगा, मुझे उनसे कुछ भी नी चाहिए, कुछ भी नी चाहिए, कुछ भी नी चाहिए, ये भगवान जब तक मेरा पुनर जनम होए, मुझे आपकी भक्ती चाहिए, इसका ये परिवार के उपर, आपका गुरुदेव का हमेशा, आप तो गुरु है, हमारे ज्यान देने वाला हमेशा बड़ा होता है, हमेशा आपकी कृपादस्ती आमारे उपर बनी रहे, बस इनी शब्दों के साथ में मेरे दो शब्नों को विराम देता हूं हरे क्रिष्णा, हरे क्रिष्णा, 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 हरे हरे, हरे राम, हरे राम, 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 राम इन तिनों वरिष्ट बगतों ने हमारे बीच में हमें अपना अनुमोधन सुनाया तो आप लोग भी इस प्रकार से अपना अनुमोदन यहां पर कहकर सभी बक्तों को उत्साहिद कर सकते हैं तो जिनको भी अनुमोदन करने की इच्छा है तो वो मुझे आकर मिलेंगे और मुझे नाम लिखाएंगे अभी कुछ एनॉंस्मेंट है आज का जो दोपर का फिष्ट प्रसाद है वो स्री वल्लब भाई की ओर से है वल्लब भाई वल्लब भाई तो कृपिया स्टेज पर आईए और प्रभुजी के हाथों से फूल माला प्रसाद करहन करें आई एक बार जोर से महामंत्रा हरे खृष्णा हरे खृष्णा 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 वल्लब भाई जहां पर भी भागवत कता होती है तो प्रसाद डिपार्टमेंट में प्रसाद बनाने में बहुत सुन्दर सायोग देते हैं अपना तान मन तो देही चुके हैं आज उन्होंने प्रसाद बनाने के साथ साथ प्रसाद स्पॉंसर भी किया है अतन इनके लिए वलब बाई के पूत्र भाविन और उनके पूत्र रेवा का जन्मत दिन है आज इसलिए उन्होंने आज का प्रसाइच स्पॉंसर किया है इनके साथ साथ और भी अन्य बगतों का सहयोग रहा है तो मैं जिनका नाम बोल रहा हूँ भीमजी भाई भीमजी भाई और शाम सुंदर प्रभू वर्षा बेन मौनपरा कैलास बेन नावडिया इन सभी भक्तों को निवेजने हैं कि क्रमाश यहां पर पगारे शाम संदर प्रभू वर्षा बेन मौनपरा कैलास बेन नावडिया जहीं भी है दिख्या यहां पर जल्दी से जल्दी स्टेज पर आए शाम संदर प्रभु वर्सा बेन ओड़ परा काई लास बेन आवडिया हाये इंकी लेक बार महामंत्रा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 अंश्टा अंच अंच बेता है नहीं है पर उनकी और से कोई है कैलास बेन नावडिया वर्सा बेन मौनपरा और कैलास बेन नावडिया और और वियन वक्तों का सहयोग है उनमें से विशेश में नाव बोल रहा हूं न के मितल जी यहां भी है कृपिया स्टेश पर आईये और बगुजी से आश्रिवाद ग्रहाण कीजिए फास्ट आईये इस बार महा मंत्र लेते हैं हाला अच्छा है एक बार जोर से महा मंत्रा अच्छा हरे घ्रिष्णा अच्रिष्णा था अरे राम, अरे राम